नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सभी? तो मैं आशा करता हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे, अपना ध्यान रख रहे होंगे। तो जैसे कि हम मोस्टली के सॉल्यूशंस पढ़ रहे हैं और हम आज की जो हमारी क्लास होगी उसमें हम डिस्कस करेंगे क्वेश्चन नंबर 61 से लेकर 70 तक, ठीक है। जैसे कि मैं आपको हर क्लास में पहले भी बताता आया हूँ कि ये क्वेश्चंस का थोड़ा सा वेरिएशन इधर उधर हो सकता है। क्यों? क्योंकि सिलेक्ट ऑल द अप्लाई वाले क्वेश्चन जो हैं वो हमने इंक्लूड नहीं किए हैं, तो आप उन क्वेश्चंस को भी क्या कर लो, साथ में इंक्लूड कर लो। चलो अब हम बात करते हैं आज की जो हमारी क्लास में हम क्या-क्या पढ़ने जा रहे हैं इन सब के बारे में। तो हमारे सामने पहला जो क्वेश्चन है वो है दोस्तों, at her first visit to the prenatal clinic, ठीक है। लेबर से पहले जो भी, भी प्रेग्नेंट लेडी दिखाने के लिए आती है वो प्रीनेटल क्लिनिक कहलाती है। बट आपको इतना कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। जैसे कि मैं एकदम सिंपल बनाता हूँ आपके लिए, आप हॉस्पिटल याद रख लो कि हॉस्पिटल में आती है। क्लाइंट टेल द नर्स, एक पेशेंट है दोस्तों, वो नर्स को ये बताता है कि she is ambivalent about continuing the pregnancy, कि प्रेगनेंसी को कंटिन्यू करने के लिए वो क्या है दोस्तों, एम्बिवेलेंट है। अभी इसको समझाऊंगा मैं आपको। पहला वर्ड क्या है इसके अंदर, एम्बिवेलेंट, कि जो पेशेंट है दोस्तों वो क्या है, एम्बिवेलेंट है। किस चीज के लिए एम्बिवेलेंट है यहाँ पे, कंटिन्यूइंग द प्रेगनेंसी के लिए एम्बिवेलेंट है। Why does the nurse conclude that the client is experiencing a crisis? बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है एक दोस्तों, इसके अंदर ध्यान रखना है आपको कि नर्स को कैसे पता लगे कि जो क्लाइंट है दोस्तों वो क्राइसिस से गुजर रहा है। क्लाइंट जो है वो किससे गुजर रहा है, क्राइसिस से गुजर रहा है। तो अगर एक नर्स को क्राइसिस को समझना है तो सबसे पहले नर्स को यह पता होना चाहिए कि जो क्राइसिस है वो क्या है। अगर नर्स को खुद को ही नहीं पता कि क्राइसिस क्या है तो पेशेंट की क्राइसिस क्या देखेगी वो। तो दोस्तों सबसे पहले हमें क्राइसिस को समझना जरूरी है। देखो इससे पहले मैं एम्बिवेलेंट को बता देता हूँ, फिर आता हूँ क्राइसिस पे। एम्बिवेलेंस का मतलब क्या होता है दोस्तों, प्रेगनेंसी के अंदर इसमें कह रहा है कि कंटिन्यूएशन ऑफ प्रेगनेंसी के लिए एम्बिवेलेंट है। एम्बिवेलेंट का मतलब होता है two contradictory feeling at the same time for same thing और सेम पर्सन। मतलब एक ही चीज के लिए एक समय पे दो विपरीत अलग-अलग फीलिंग्स होना क्या कहलाता है दोस्तों, एम्बिवेलेंस कहलाता है। अब वहां पर किस चीज के लिए एम्बिवेलेंस है उसको, तो कंटिन्यूइंग द प्रेगनेंसी के लिए क्या है दोस्तों, एम्बिवेलेंस है। देखो वैसे ambivalence, ambivalence in the pregnancy is normal, but यहां पर ambivalence is for what, continuing the pregnancy, this is abnormal. देखो अब आपको समझाता हूं कि नॉर्मल और एबनॉर्मल कैसे है। भाई देखो ये एम्बिवेलेंस होना कि यार मैं प्रेग्नेंट सही हो गई या नहीं हुई, दिस इज एम्बिवेलेंस कि मुझे होना चाहिए था या नहीं होना चाहिए था। उसमें सिर्फ मदर इतना सोचते हैं, कभी कभी उसको लगेगा कि मुझे प्रेग्नेंट हो जाना चाहिए था, कभी ऐसे सोचेगा कि मुझे थोड़ा सा बाद में होना चाहिए था, मुझे, मैंने गलत कर दिया, अभी नहीं होना चाहिए था। बट उसके दिमाग में 1% भी कभी भी ये ख्याल नहीं आता कि मैं इस प्रेगनेंसी को कंटिन्यू करूं या नहीं करूं, ठीक है। वो ये वाला जो एम्बिवेलेंस है नॉर्मल है कि भाई मुझे प्रेग्नेंट होना चाहिए था या नहीं होना चाहिए था। जो ये जो टू कॉन्ट्राइंडिकेटरी फीलिंग है ये क्या है, नॉर्मल है। बट यहां पर एम्बिवेलेंस किस चीज के लिए है, कंटिन्यूइंग द प्रेगनेंसी है।
कि मैं प्रेगनेंसी को कंटिन्यू करूं या नहीं करूं, दिस इज एबनॉर्मल। ये सजेस्ट कर रहा है कि जो क्लाइंट है दोस्तों वो किसमें चला गया है, क्राइसिस में चला गया है। क्यों? अगर कोई भी मदर अगर ये सोच ले कि यार मैं प्रेगनेंसी कंटिन्यू नहीं करूं, तो इसका मतलब वो उस प्रेगनेंसी के साथ क्या नहीं कर पा रही है, कोप नहीं कर पा रही है, वो प्रेगनेंसी के साथ रह नहीं पा रही है। तो दोस्तों हमें क्राइसिस को समझना जरूरी है इस क्वेश्चन को समझने के लिए। थोड़ा सा टफ क्वेश्चन है, इन सभी आज के जितने भी जो क्वेश्चंस पढ़ेंगे ना उसमें ये एक टफ क्वेश्चन है, सबसे टफ क्वेश्चन है। तो क्राइसिस को समझो सबसे पहले। तो क्राइसिस का मतलब क्या होता है दोस्तों कि हमारी लाइफ के अंदर कोई भी स्ट्रेस आता है तो हम स्ट्रेस के प्रति क्या करते हैं, कोप करते हैं या फिर हम एडजस्ट होते हैं, एडजस्ट, या फिर हम क्या होते हैं, एडजस्ट होते हैं। कोप का मतलब हम कोशिश करेंगे कि भाई जो स्ट्रेस है ठीक है आ गया, उससे बाहर निकलना या उससे एडजस्ट होना, ये हम क्या करते हैं दोस्तों, कोशिश करते हैं। ठीक है, तो अगर हमने कोप कर लिया, कोप कर लिया या एडजस्ट कर लिया, एक ही बात है, तो जो क्राइसिस है उससे हम बाहर आ जाएंगे। लेकिन दोस्तों अगर हम उसे कोप नहीं कर पाए या मतलब हम एडजस्ट नहीं हो पाए, हम कोप नहीं कर पाए या फिर हम एडजस्ट नहीं हो पाए, तो फिर पर्सन किस में चला जाएगा दोस्तों, क्राइसिस में चला जाएगा। ऐसे क्राइसिस में जाता है व्यक्ति कि उसकी जिंदगी में कोई भी स्ट्रेसफुल इवेंट आएगा, कोई भी स्ट्रेसफुल इवेंट आ जाए, फाइनेंशियल भी आ सकता है कि पैसे का लॉस हो जाए, लोग पैसे मांगने लग जाए, वो कोशिश करेगा इधर उधर से सही करने की, ठीक है, अगर उसने ऐसा कर लिया तो उससे बाहर आ जाएगा वो, ठीक है, और अगर वो नहीं कर पाया तो फिर वो किसमें चला जाएगा, क्राइसिस में चला जाएगा। किसी का भी लविंग पार्टनर है उसका लॉस होना, किसी की डेथ हो जाए, कोशिश करेगा उससे बाहर आऊँ, ठीक है, अपने आप को समझाएगा, अगर बाहर आ जाएगा तो ठीक है, नहीं आएगा तो किसमें जाएगा, क्राइसिस में जाएगा। इस प्रकार से किसी भी कारण से क्राइसिस में जा सकता है। अब यहां पर नर्स को यही समझाना है कि वो पेशेंट कैसे क्राइसिस के अंदर जा रहा है, तो कैसे क्राइसिस के अंदर कैसे जा रहा है, तो उसको नर्स को खुद को क्राइसिस को समझना जरूरी है। तो क्राइसिस क्या है दोस्तों, क्राइसिस वो कंडीशन है कि जिसमें जो, जो भी पर्सन है वो एडजस्ट होता है या कोप होता है, किसके साथ, कंडीशन के साथ में, तो उसे हम किस नाम जानते हैं, क्राइसिस के नाम से जानते हैं। अब इस जो ये मैंने आपको पढ़ाया है ना, इससे आपको पूरा आंसर मिल जाएगा, इससे आपको पूरा क्या मिल जाएगा, आंसर मिल जाएगा। कुछ बच्चों के कमेंट्स आते हैं सर आप दिखता नहीं है, साइड में जाया करो, तो अब आज मैं कोशिश करूंगा। Mood changes occur during pregnancy, ये कह रहा है भाई क्राइसिस क्यों हुआ है, क्योंकि प्रेगनेंसी के दौरान क्या होते हैं, मूड चेंजेस होते हैं। तो देखो दोस्तों मूड चेंजेस जो वर्ड है ना, मूड स्विंग होना या मूड चेंज होना, इसको बोलते हैं मूड चेंज और मूड स्विंग। ये बहुत ज्यादा डिफरेंट है किससे, क्राइसिस से। किससे दोस्तों, क्राइसिस। यहां पर हम ये मानेंगे कि पेशेंट क्राइसिस में चला गया। मूड स्विंग जो होते हैं दोस्तों वो टेम्पररी होते हैं, ट्रांजिएंट होते हैं, ठीक है, आपको वहां पर बुक में मिलेगा ट्रांजिएंट वर्ड, टेम्पररी और ट्रांजिएंट होते हैं।
जबकि जो क्राइसिस जो होता है ना दोस्तों, क्राइसिस जो होता है वो क्या होता है, परमानेंट होता है। परमानेंट मतलब एक लंबे समय के लिए होता है यहाँ पे, ठीक है, ऐसे नहीं कि थोड़ी देर के लिए होगा, स्टेबल होता है, कुछ समय के लिए उसको क्राइसिस रहेगा। तो दोस्तों ऐसा कभी नहीं हो सकता कि भाई मूड चेंजेस होने के कारण ही पेशेंट किसमें चला जाएगा दोस्तों, क्राइसिस में चला जाएगा। जो नॉर्मल जो एम्बिवेलेंस बताया था ना वो ठीक था, नॉर्मल एम्बिवेलेंस बताया था वो ठीक था, उसमें वो मूड चेंजेस ही है कि भाई कभी ठीक समझना कभी गलत समझना, प्रेगनेंसी नहीं करनी चाहिए थी करनी चाहिए थी। लेकिन मूड चेंजेस होते हैं प्रेगनेंसी के दौरान, उसके कारण पेशेंट क्राइसिस में चला जाए ऐसा तो कभी नहीं हो सकता। आपको मान लो थोड़ी देर के लिए गुस्सा आया फिर आप ठीक हो गए तो इसके कारण आप क्राइसिस में चले जाओगे क्या? ठीक है, कुछ लोग होते हैं उनके नॉर्मली ऐसे होते हैं, आप उनको कहोगे यार जी भाई इसका मूड स्विंग होता रहता है, कभी ये कहेगा कभी ये कहेगा, ठीक है, कभी कहेगा आज ठीक है घूमने चलते हैं, कभी थोड़ी देर बाद कहेगा नहीं मैं नहीं जा रहा। तो ये सब मूड चेंजेस हैं, ये नॉर्मल है। Mood changes can happen in a normal person also और can happen as a normal condition in pregnancy also, so we can consider it as a crisis. हम इसको क्राइसिस नहीं मान सकते हैं, ठीक है। तो ये ऑप्शन हमारा बिल्कुल गलत हो गया, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। थर्ड जो ऑप्शन वो क्या कर रहा है, हार्मोनल एंड फिजियोलॉजिकल चेंजेस जो होते हैं ना वो प्रेगनेंसी के दौरान होते हैं। दोस्तों ये लाइन ही गलत है, ये सेंटेंस ही गलत है। एक फीमेल के लिए या एक मेल के लिए भी मान सकते हो आप, ठीक है, प्रेगनेंसी मत मानना कि हार्मोनल और जो फिजियोलॉजिकल जो चेंजेस है ना दोस्तों वो प्रेगनेंसी के दौरान नहीं होते, वो एक पर्सन की लाइफ में थ्रू आउट लाइफ होते हैं, पूरी जिंदगी के दौरान होते रहते हैं, पूरी लाइफ के दौरान। एक फीमेल है मान लो, उसके अंदर हार्मोनल चेंजेस होते ही रहेंगे, प्यूबर्टी रहेगी उसमें अलग हार्मोन रहेंगे, फिर उसके बाद रिप्रोडक्टिव एज में आएगी अलग, प्रेगनेंसी में आएगी तो हार्मोन चेंजेस हो जाएँगे, लैक्टेशन में जाएगी तब हार्मोनल चेंजेस होंगे। मेल में भी हार्मोनल चेंजेस होते हैं, उतने नंबर पे नहीं, उतने ज्यादा नहीं होते इतने फीमेल में, लेकिन होते रहते हैं। फिजियोलॉजिकल चेंजेस मतलब आपकी बॉडी जो है उसकी फिजियोलॉजी का चेंज होना। दोस्तों जब हार्मोन चेंज हो रहे हैं बॉडी के अंदर, फिजियोलॉजिकल चेंजेस भी ऐसे ही होते रहते हैं हमारे। और प्रेगनेंसी के दौरान बात कर रहा है ये यहाँ पे, प्रेगनेंसी के दौरान क्या होते हैं दोस्तों, फिजियोलॉजिकल चेंजेस होते हैं। लेकिन हार्मोनल और फिजियोलॉजिकल चेंजेस से कोई भी पर्सन घबराता नहीं है, क्राइसिस में तो नहीं जाता। ऐसे तो नहीं कहेगी ना आज तक कोई फीमेल कि भाई मेरे जो प्रेगनेंसी के दौरान मेरे जो एब्डोमेन है उसकी साइज इंक्रीज हो गई है तो मैं क्राइसिस में चली गई, लो मेरे तो लाइफ ही खराब कर दी इसने तो, या मेरे स्ट्रिया ग्रेविडरम हो गए, मेरे तो क्या कर दिया ये तो मेरे तो जिंदगी खराब हो गई है, ऐसा तो कोई नहीं करेगा। कोलेजमा हो गया, ब्रेस्ट चेंजेज आ गए, एमेनोरिया हो गया, ये क्या हो गया एमेनोरिया। तो इसके कारण ये नॉर्मल चीजें हैं, ये लाइफ के दौरान भी वैसे भी होती रहती हैं, पर्सन के अंदर हार्मोन चेंजेस भी होते हैं, फिजियोलॉजिकल चेंजेस भी होते हैं। तो सिर्फ प्रेगनेंसी के दौरान होने के कारण जो कोई भी पर्सन क्राइसिस में चला जाए तो ये एक सही बात नहीं है, ऐसा नहीं हो सकता है। तो ये बिल्कुल क्या हो गई दोस्तों, गलत बात हो गई। इसके बाद कह रहे हैं प्रेगनेंसी जो है वो चेंज करती है फ्यूचर पेरेंट्स को रिलेशनशिप विद ईच अदर। ये सेंटेंस हो सकता है कि सही हो, लेकिन इस सेंटेंस में हमें ये नहीं पता चल रहा कि इसके कारण क्राइसिस आएगा। कैसे, अब मैं समझाता हूँ। ये कह रहा है कि प्रेगनेंसी के कारण जो फ्यूचर पेरेंट्स हैं, मतलब कि जो मदर और फादर है ना, उनकी रिलेशनशिप क्या हो जाती है, एक दूसरे से चेंज हो जाती है। चलो हो सकता है कि इस क्वेश्चन में हमें कहीं भी ये नहीं मिल रहा, कहीं भी ऑप्शन में ये नहीं मिल रहा कि जो पेशेंट है, जो क्लाइंट है, उसका जो पार्टनर है वो उसे सपोर्ट कर रहा है या नहीं कर रहा। हो सकता है कि यहां पर दो कंडीशन बनेंगी। अगर उसकी अपने पति के साथ, अपने हस्बैंड के साथ रिलेशनशिप अच्छी हुई, बढ़िया हुई, तो दोस्तों उसके लिए और भी अच्छी बात है, ये हो सकता है। या हो सकता है कि वो रिलेशनशिप अच्छी नहीं हो, पार्टनर जो सपोर्टिव नहीं हो, सपोर्टिव नहीं होगा तब हो सकता है कि वो क्राइसिस में जा सकता है, ये नॉर्मल कंडीशन है। लेकिन यहां पर सिर्फ हमें यह बता रहा है कि प्रेगनेंसी जो है ना फ्यूचर पेरेंट्स रिलेशनशिप को क्या कर रही है, चेंज कर रही है। हाँ भाई चेंज कर रही है तो दोनों वे है ना, अच्छा भी तो कर सकती है, अच्छा भी तो कर सकती है। प्रेगनेंसी के कारण हो सकता है कि जो फादर है वो खुश हो जाए, ज्यादा सपोर्ट करने लग जाए, अपनी वाइफ की केयर ज्यादा करने लग जाए, ठीक है, उससे थोड़ा सा काम कम करवाए, तो ये सब ठीक है, मजाक में कह रहा हूँ। तो दोस्तों क्या है, इसके कारण ये, ये जो सेंटेंस है कंप्लीटली सजेस्ट नहीं कर पा रहा है कि सपोर्टिव है या सपोर्टिव नहीं है। इसके कारण हम डायरेक्टली ये बता नहीं सकते कि वो किसमें चला गया, क्राइसिस में चला गया। तो ये ऑप्शन भी क्या हो गया, गलत हो गया। अब हमारे सामने लास्ट ऑप्शन है, वही हमारा क्या हो जाएगा दोस्तों, आंसर हो जाएगा कि जो प्रेगनेंसी है, प्रेगनेंसी है वो एक period of change and adjustment to change है। देखो हमने क्राइसिस पढ़ाया था, वहां भी मैंने ये पढ़ा था कि क्राइसिस में भी क्या होता है, कोई भी चीज स्ट्रेस आता है, उसके कारण क्या होता है, स्ट्रेस आने के कारण क्या होता है दोस्तों, अगर उसको झेल लिया तो ठीक है, नहीं झेला तो नहीं होगा। और यहां पर भी ये कह रहा है कि प्रेगनेंसी के अंदर भी दोस्तों चेंजेस आते हैं, अगर इन चेंजेस को लाइफ के अंदर पूरी चेंजेस जो होते हैं, स्ट्रेस जो आता है प्रेगनेंसी के दौरान, उस चेंज को और उससे एडजस्टमेंट टू चेंज को, ये दोनों चीजें होती हैं। अगर उस चेंज को उसने झेल लिया तो ठीक है, अगर नहीं झेल पाया तो वो किसमें जा सकता है, क्राइसिस में जा सकता है। इसलिए प्रेगनेंसी जो है वो पूरा एक पीरियड है, किसका, चेंज और एडजस्टमेंट टू चेंज का। और क्राइसिस भी सेम है, तो इसके कारण चेंज के कारण अगर, चेंजेस के कारण अगर क्या नहीं हो पाया दोस्तों, चेंजेस के कारण अगर वो एडजस्ट नहीं हो पाया तो वो क्या जा सकता है, क्राइसिस में जा सकता है। तो सिंपल सी लाइन है बस इसमें कि प्रेगनेंसी किस चीज की स्टेट है दोस्तों, चेंज और एडजस्टमेंट टू चेंज की स्टेट है। कि चेंज होगा अगर हमने इसमें हमारे अंदर मतलब स्ट्रेस आएगा, स्ट्रेस की कंडीशंस आएंगी कई सारी प्रेगनेंसी के दौरान, और उस स्ट्रेस से अगर बाहर निकल भी सकते हैं, नहीं बिल्कुल निकल सकते, नहीं निकला तो वो प्रेगनेंसी को क्या करने की सोचेगी दोस्तों, अबॉर्ट करने की सोचेगी, प्रेगनेंसी को कंटिन्यू करने की नहीं सोचेगी। तो वही चीज इस क्वेश्चन में बताया गया है। तो इसका थोड़ा सा आंसर सेकंड हो जाएगा, राइट आंसर सेकंड हो जाएगा। थोड़ा सा टफ क्वेश्चन है ये, ठीक है, एक जैसे ऑप्शन लगते हैं लेकिन आपको याद करना है, ऐसा भी नहीं है कि भाई यही क्वेश्चन आ जाएगा एग्जाम में तो सर इसको मैं याद करके ही मानूंगा, भूलूंगा नहीं किसी भी कंडीशन में। लेकिन हमने जैसे प्रॉमिस किया कि हर कोई एक एक क्वेश्चन आपको करवाए जाएंगे तो उसको अकॉर्डिंग मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो लिखो pregnancy प्रेगनेंसी चेंज और एडजस्टमेंट टू चेंज का पीरियड है, चेंज और adjustment to change, adjustment to change का पीरियड है, ठीक है, चेंज का पीरियड है। इसके कारण यह एक क्राइसिस का कारण हो सकता है। देखो यह एक, यह एक क्राइसिस का, क्राइसिस का कारण हो सकता है, यह एक क्राइसिस का कारण हो सकता है, यह क्राइसिस का कारण भी हो सकता है, ठीक है। तो हमारा एक क्वेश्चन खत्म हो गया, इसके बाद हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारे सामने नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 62। क्या कह रहा है ये क्वेश्चन, देखो कि a pregnant woman who is at term is admitted to the birthing unit in active labour. किस चीज के अंदर है दोस्तों, वो एक्टिव लेबर के अंदर है। सबसे पहले तो एक्टिव लेबर को समझो, बाद में आएंगे क्वेश्चन के ऊपर तो। और उससे भी पहले किसको समझो, टर्म पीरियड को समझो। देखो यहाँ पर दे रखा है ना टर्म पीरियड, तो ये दोनों वर्ड समझाता हूँ, फिर हम क्वेश्चन पे वापस लौट के आएंगे। टर्म पीरियड को कई प्रकार से डिफाइन किया जा सकता है, कई तरीके होते हैं टर्म पीरियड को डिफाइन करने के। कैसे दोस्तों, देखो प्रेगनेंसी का जो टर्म पीरियड है उसे हम डेज के according first day of LMP से लें तो जेस्टेशनल पीरियड उसे ही बोलते हैं। फर्स्ट डे ऑफ एलएमपी से क्या माना जाता है, जेस्टेशनल पीरियड माना जाता है, तो 280 दिन माना गया है, 280 डेज। और अगर ओवुलेशन से दें ले तो फ्रॉम ओवुलेशन या सेक्सुअल इंटरकोर्स, तो वहां से कितने दिन माने जाएंगे आपके 266 दिन, 266 डेज। अगर दोस्तों डेज के अकॉर्डिंग टर्म पीरियड आपको वीक में पूछता है तो वीक्स के अंदर ये लगभग 37 से लेकर और 42 वीक तक होता है। ध्यान रखना ये नॉर्मल है, 40 से 42 वीक भी नॉर्मल ही है, लेकिन इसे फिर भी हम पोस्ट डेटेड प्रेगनेंसी कहते हैं, क्योंकि ज़्यादातर जो ईडीडी निकालते हैं वो 40 वीक तक ही रहती है, तो उसके बाद हो रहा है तो पोस्ट डेटेड प्रेगनेंसी है। 43 वीक के बाद जो है ना दोस्तों वो नो, नो, एबनॉर्मल है, ठीक है, वो क्या है, एबनॉर्मल है, पोस्ट टर्म लेबर हो जाएगा वो। 37 से पहले क्या हो जाएगा, प्री टर्म लेबर, ठीक है, तो 37 से पहले प्री टर्म और 42 के बाद पोस्ट टर्म। ये हो गया किसके अंदर दोस्तों, वीक के अंदर। फिर एक वैज्ञानिक है नेगलेज, ऑब्स्टेट्रिशियन, नेगलेज ने फॉर्मूला दिया, उसके अकॉर्डिंग कितना होता है दोस्तों, 9 month plus 7 days plus 7 days from LMP, first day of LMP लिख लो, चलो from first day of LMP. LMP का जो पहला दिन है उसे पहले दिन से नेगलेज ने क्या बताया, 9 मंथ प्लस 7 डेज। आप ऐसे भी निकाल सकते हो। इसके अलावा दोस्तों कैसे निकाल सकते हो आप, आप ल्यूनर मंथ के अकॉर्डिंग निकाल सकते हो। आपके ऑब्स्टेट्रिक्स की बुक में ये दे रखा है ल्यूनर मंथ। एक्चुअल में जैसे हमारा कैलेंडर होता है ना, उसमें दिन होते हैं 30, 31 और फरवरी जो होता है 28, 29। लेकिन ल्यूनर मंथ के हर जो दिन होते हैं ना दोस्तों वो 28 ही दिन के होते हैं। तो 28 दिन के हिसाब से अट्ठाईस दिन के हिसाब से जो उनकी जो प्रेगनेंसी जो हम जानते हैं दोस्तों कितने दिन की होती है, दो सौ अस्सी दिन की होती है। तो कितने मंथ हो गए, टेन मंथ हो गए। तो ये पूछे कि कितने ल्यूनर मंथ होंगे, तो टेन ल्यूनर मंथ की प्रेगनेंसी होती है, ठीक है। ल्यूनर मतलब एक कैलेंडर है, ये मान लो आप, जैसे हमारा कैलेंडर है वैसे ही इनका कैलेंडर है, इनके कैलेंडर में हर दिन अट्ठाईस दिन का होता है, तो उस हिसाब से कुछ भी ना हो इसके, तो इसके हिसाब से क्या होगा, इसमें टेन ल्यूनर मंथ हो जाएगा। इसके बाद हम देखते हैं नेक्स्ट ट्राइमेस्टर के अकॉर्डिंग भी देख सकते हो प्रेगनेंसी को आप। अगर आप ट्राइमेस्टर के अकॉर्डिंग प्रेगनेंसी को देखोगे दोस्तों तो ट्राइमेस्टर के अकॉर्डिंग कितने ट्राइमेस्टर होते हैं, तीन ट्राइमेस्टर होते हैं, बस इतना ध्यान रखना। अब देखो नेक्स्ट ये हो गया आपका टर्म पीरियड। इसके बाद में हम बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट जो है कि एक्टिव लेबर क्या होता है। तो अकॉर्डिंग टू पार्टोग्राम ये होता है दोस्तों कि सर्विक्स का जो कंप्लीट जो डायलेशन होता है that is four sorry ten centimetre, zero to ten centimetre, zero minimum और टेन फुली डायलेशन होता है सर्विक्स का। तो चार या उससे ज्यादा पार्टोग्राम ये कहता है कि अगर चार या उससे ज्यादा होता है ना तो वो किसके अंदर आ गई, एक्टिव लेबर के अंदर आ गई। आप पार्टोग्राफ के अंदर चार्ट जब देखते हो, पार्टोग्राफ देखते हो तो उसमें भी आप फोर सेंटीमीटर पे लिखा हुआ रहता है। तो फोर और उससे ज्यादा, फोर होते ही और उससे ज्यादा होते ही क्या हो जाता है दोस्तों, ये क्या कहलाता है, एक्टिव लेबर कहलाता है। इसके बाद स्टेजेस, कई बार आप बुक में पढ़ोगे दो फेजेज, लेटेंट और एक्टिव, और कई बार तीन पढ़ोगे, लेटेंट, एक्टिव और ट्रांजिशनल। अगर लेटेंट और एक्टिव सिर्फ दो फेज दे रखी है तो दोस्तों इसमें जीरो से पा-, पांच सेंटीमीटर लेटेंट फेज होगी और छह से लेकर और दस सेंटीमीटर क्या होगा, एक्टिव फेज होगी। और अगर आप स्टेजेस के अकॉर्डिंग देखते हो तो तीन स्टेज होती है, लेटेंट स्टेज, एक्टिव और ट्रांजिशनल। यहां पर थोड़ा सा ये चेंज हो जाता है, zero to three centimetre, four to seven centimetre और eight to ten centimetre, eight to ten centimetre. तो इस प्रकार से आप इनको याद रख सकते हो। अब एग्जाम क्वेश्चन किस हिसाब से आता है वो डिपेंड करता है, ज़्यादातर ऐसा क्वेश्चन पूछा नहीं जाता है क्योंकि उनको भी पता है कि कैसे पूछें, ये फेज पूछें या फेज, लेकिन पार्टोग्राफ का आपको जरूर ध्यान रखना है। पार्टोग्राफ का या पार्टोग्राम का जो आपको क्वेश्चन है दोस्तों ये जरूर ध्यान रखना है कि कितना होता है। ये दोनों नहीं भी याद रखो तो भी ठीक हो जाएगा, बस ये ध्यान रख लेना कि सर्विक्स का पूरा जो डायलेशन होता है दोस्तों वो कितना होता है। चलो आगे आते हैं वापस। शी इज एक्साइटेड, देखो एक फीमेल है, प्रेग्नेंट वुमन है, टर्म पीरियड पे आ गई है दोस्तों, वो किस पे आ गई है, टर्म पीरियड के ऊपर आ गई है। वो किसमें एडमिट हुई है, एक्टिव लेबर में है इस टाइम वो। शी इज एक्साइटेड, एक्साइटेड है वो, ठीक है, खुश है वो एक तरह से, ऐसे मान लो किस चीज के लिए, अबाउट द एंटिसिपेटेड बर्थ, जो उसका जन्म होने वाला है, एंटिसिपेटेड मतलब भी होने वाला है, जो हुआ नहीं है, ठीक है। She is excited and anticipated birth because she has three sons, क्योंकि उसके कितने बेटे हैं, उसके तीन बेटे हैं। एंड द एमनियोसेंटेसिस, उसने एमनियोसेंटेसिस करवाया था जो ये इंडिकेट करता है कि she will have a girl. उसको पता लग गया कि पहले जो उसकी अब होने वाली है ना वो क्या होने वाली है, लड़की होने वाली है। अब आपके दिमाग में यहाँ पर पक्का ये क्वेश्चन आ रहा होगा कि सर ऐसा तो होता ही नहीं है, ये तो इलीगल हो गया ना। आपके दिमाग में तो यही आ रहा होगा सर ये तो इलीगल हो गया। जब उसको पहले उसने प्रेगनेंसी से पहले पता लगवा लिया कि लड़की है लड़का है। तो दोस्तों ये इंडिया के अंदर है ना इलीगल, पूरे वर्ल्ड के अंदर थोड़ी है इलीगल। तो कुछ यूरोपियंस कंट्री हैं, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका है जो नॉर्थ अमेरिका का पार्ट है, और यूरोपियन कंट्रीज हैं, उनके अंदर कुछ कंट्रीज के अंदर क्या नहीं है दोस्तों, ये बैन नहीं है, ठीक है, वहाँ पर आप करवा सकते हो। यहाँ पर देखो उल्टी चीज़ हुई है, उसकी बेटी है तो वो खुश हुई है यहाँ पे ना, इंडिया के अंदर थोड़ा सा ये स्टिग्मा है, गलत चीज़ है ये। यहाँ पर क्या हो गई, शी इज हैप्पी कि उसके क्या होने वाली है, लड़की होने वाली है। देखो सिंपल सी कंडीशन है, एक फीमेल है, टर्म पीरियड के ऊपर है, टर्म पीरियड पे होने के बाद एक्टिव लेबर में है, उसके पहले से तीन बेटे हैं और अब उसको पता है, उसने टेस्ट करवा रखा है कि उसके क्या होने वाली है, बेटी होने वाली है, और इसलिए वो क्या है, खुश है। Which factor in the client's history alerts the nurse that the newborn will be at risk for complication. Nurse ने हिस्ट्री देखी, हिस्ट्री देखी, नर्स ने एक चीज पता लगाई कि यार ये क्लाइंट तो है ना, इसका जो न्यूबॉर्न है, इसका जो बच्चा है, न्यूबॉर्न है दोस्तों, वो किस चीज के ऊपर है दोस्तों, कॉम्प्लिकेशन हो सकते हैं उसको। क्या हो सकते हैं उसको, कॉम्प्लिकेशन हो सकते हैं, ठीक है, उसको कॉम्प्लिकेशन हो सकते हैं। तो अपने को इन चारों में से वो ढूंढना है जिससे हमें ये पता लगे दोस्तों कि उसको क्या हो सकते हैं, न्यूबॉर्न को, मदर को नहीं कह रहा, न्यूबॉर्न को क्या हो सकते हैं, कॉम्प्लिकेशन हो सकते हैं। पहला, हर मेम्ब्रेन रैप्चर्ड टू आवर्स अगो, कि भाई दो घंटे पहले ही उसकी मेम्ब्रेन जो क्या हो गई है दोस्तों, रैप्चर्ड हो गई है। तो पहला ये आ गया कि मेम्ब्रेन रैप्चर्ड हुई है टू आवर्स अगो। तो दोस्तों मेम्ब्रेन रैप्चर होने के कारण है ना, न्यूबॉर्न के अंदर कॉम्प्लिकेशंस यूजुअली देखे नहीं जाते हैं। कोई कॉम्प्लिकेशंस का मतलब एक तरह से बड़े कॉम्प्लिकेशंस की बात है, यहाँ पे कॉन्जेनाइटल डिजीज होना, ऐसे डिजीज होना जो कि प्रेगनेंसी के कारण हुई है, ठीक है। और ये सिर्फ मेम्ब्रेन रैप्चर होने के कारण जो कि दो घंटे पहले हुई है, तो उसके कारण से सिर्फ दो घंटे पहले मेम्ब्रेन रैप्चर होने के कारण बेबी में कॉम्प्लिकेशन आ जाएंगे, तो ऐसा तो पॉसिबल नहीं हो सकता है, ठीक है। थोड़ा सा मैं आपको इसके बारे में बताता हूं, बात करते हैं इस बारे में हम। देखो आजकल कुछ तो पी आर ओ एम क्या होता है, pre labour rupture of the membrane, pre labour, pre labour rupture of the membrane, pre labour rupture of the membrane. एक वर्ड है आपके सामने पी पी आर ओ एम। इस वर्ड को हम क्या बोलते हैं दोस्तों, इसको हम बोलते हैं pre term pre labour, pre term pre labour rupture of the membrane, rupture of the membrane. अब मुझे पता है कुछ बच्चों के दिमाग में ये आ रहा होगा कि सर ये तो पहले premature rupture of the membrane, तो दोस्तों इसको पहले हम, इसका ओल्ड नेम जो था वो क्या कहलाते थे, ये premature rupture of the membrane कहलाता था, premature rupture of the membrane, premature rupture of the membrane पहले इसको कहा जाता है, आजकल इसका नाम चेंज कर दिया गया है, ध्यान रखना। पीआरओएम जो आजकल जो है दोस्तों उसे हम pre labour rupture of the membrane कहते हैं और इसे हम pre term pre labour rupture of the membrane कहते हैं। पीआरओएम के अंदर रैप्चर ऑफ द मेम्ब्रेन जो होता है ना दोस्तों, ये ध्यान रखना कि सैंतीस वीक के बाद में होता है, मतलब कि टर्म पीरियड पे होता है। ये कब होता है? टर्म पीरियड के ऊपर होता है। जबकि पीपीआरओएम जो होता है दोस्तों, पहले हमने पढ़ा है प्री टर्म है, तो ये लेस देन सैंतीस वीक पे कब होता है? लेस देन थर्टी सेवन वीक के ऊपर ये होगा, ठीक है। तो ये दोनों डिफरेंस भी आप याद रख लेना। एक्चुअली में हम बात कर रहे हैं कि पीआरओएम क्या है दोस्तों, टर्म पीआरओएम है ये, मतलब कि प्री लेबर तो है लेकिन ये टर्म में तो है, लेकिन सैंतीस वीक के बाद होगा। तो pre labour rupture of the membrane है ये, यहाँ पर pre term pre labour rupture of the membrane है। क्या क्या रिस्क फैक्टर हो सकते हैं? सबसे पहला और सबसे मोस्ट कॉमन, और कोई याद मत कर लेना, प्रीवियस हिस्ट्री ऑफ पीआरओएम। जिस भी फीमेल को प्रीवियस हिस्ट्री होती है ना पीआरओएम की दोस्तों, उसको बहुत ज्यादा चांसेस होते हैं ये होने के, ठीक है। तो ये आपको थोड़ा सा याद कर लेना, और याद करो ना करो, दूसरे तीसरे से मत याद करो। और भी हो सकते हैं, जैसे एब्रेप्टियो प्लासेंटा हो सकता है, ट्रोमा हो सकता है, एब्रेप्टियो प्लासेंटा हो सकता है, ट्रोमा हो सकता है, स्मोकिंग हो सकता है, ट्रोमा हो सकता है, स्मोकिंग हो सकता है, ये सब हो सकते हैं। लेकिन आपको एक तो जरूर याद रखना है कि पहली जो हिस्ट्री है दोस्तों वो मोस्ट कॉमन कोज है, मोस्ट कॉमन रिस्क फैक्टर इसका यही है। इसके अंदर क्या क्या क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन आएंगे दोस्तों, एक क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन याद कर लो और छोड़ो चाहिए आप, sudden gush of fluid from vagina. Female ये कहेगी कि एकदम से मेरे है ना पानी निकला था, एकदम से मेरे क्या निकला था दोस्तों, पानी निकला था, तो ऐसी हिस्ट्री बताती है। तो एकदम से फ्लूइड का बाहर निकलना, sudden gush of fluid from vagina, इसका क्या है दोस्तों क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन है। बस ज्यादा डिटेल में मैं यहाँ पर मैं पढ़ाऊंगा नहीं आपको, एक एक डिटेल में पढ़ाऊंगा, लेकिन इतना पढ़ लो बहुत आपके लिए। इसके बाद क्या क्या डिफरेंसेस होते हैं एमनियोटिक फ्लूइड में, यूरिन और वेजाइनल फ्लूइड। अभी तीनों क्यों लिखे दोस्तों, वो फीमेल अगर आपको बता रही है तो आपको पता तो होना चाहिए ना, आपको ये बता रही है तो वो आप, इसके बारे में आपको पता तो होना चाहिए ना कि कौन सा फ्लूइड है ये। तो बस ध्यान रखना कि भाई एमनियोटिक फ्लूइड जो होता है ना दोस्तों, एक तो उसकी क्या है प्रॉपर्टी कि वो अडरलेस है, उसके अंदर कोई गंध नहीं होती। लेकिन यूरिन जो होता है ना दोस्तों, उसमें क्या होती है, अडर होती है, और वेजाइनल फ्लूइड के अंदर भी क्या होती है, अडर होती है। इसके अलावा दोस्तों इसका एमनियोटिक फ्लूइड एक बार लीक होने लग गया तो इसकी कंटिन्यू लीकिंग पाई जाएगी, यहां पर नहीं पाई जाएगी। यूरिन एक बार हो गया तो हो गया, उसके बाद लीकिंग ऐसे नहीं कि ड्रिपिंग ड्रिपिंग एक बूंद गिरती रहेगी। यहां पर एमनियोटिक फ्लूइड के अंदर आप इसलिए अंतर कर सकते हो कि उसके अंदर क्या पाई जाती है, कंटिन्यू लीकिंग पाई जाती है। इसके अलावा आप दोस्तों पीएच से देख सकते हो, किसे देख सकते हो, पीएच से भी ये क्या कर सकते हो आप, कंफर्म कर सकते हो। जैसे एमनियोटिक फ्लूइड की जो पीएच है ना दोस्तों, वो लगभग 7.1 टू 7.5 के बीच में होती है।
और यूरिन की पीएच तो डिफरेंस, डिफरेंस होती है, छः भी हो सकती है, सात भी हो सकती है, पाँच भी हो सकती है, ठीक है, लगभग छः से सात के बीच में ये लगभग रहती है। और वेजाइनल फ्लूइड की पीएच तो आपको सबको ही पता है, लगभग ये जो पीएच है ना दोस्तों ये एसिडिक होती है, तो three point five to four point five लिख लो आप, three point five to four point five. मैंने एक जगह आपको वेजाइनल पीएच लिखवा रखी है, जो वेजाइनल फ्लूइड की पीएच है वो three point eight to four point three लिखा रखी है। यहाँ पर आपको ध्यान रखना है लगभग कितनी होती है, three point five to four point five होती है। तो इस प्रकार से आप क्या कर सकते हो, डिफरेंस कर सकते हो। एक इसके अंदर है ना एक, एक टेस्ट और करवाया जाता है, जैसे नाइट्रोजन टेस्ट भी करवाया जाता है। उस नाइट्रोजन टेस्ट से भी आप उस फ्लूइड को जान सकते हो कि ये कौन सा, कौन सा फ्लूइड है, ठीक है। उससे आपको ये पता लगाया जा सकता है कि भाई ये फ्लूइड जो है वो कौन सा है। जैसे एक लिटमस पेपर आता है ना, लिटमस पेपर अपना कलर क्या करता है दोस्तों, चेंज करता है। लिटमस पेपर अपना क्या करता है, कलर चेंज करता है। तो उसी प्रकार से दोस्तों इसके अंदर भी क्या हो जाते हैं, कलर चेंज हो जाते हैं वो फ्लूइड डालने के ऊपर, और उसके द्वारा हम क्या लगा सकते हैं दोस्तों, इसका पता लगा सकते हैं, ठीक है। इसके कॉम्प्लिकेशंस क्या हो सकते हैं दोस्तों, इन्फेक्शंस हो सकते हैं इसके कारण। क्या हो सकते हैं, इन्फेक्शंस हो सकते हैं। बस ज्यादा डिटेल में लिखने की आपको जरूरत है नहीं। डिलीवरी, ऐसा माना जाता है कि अगर किसी भी पेशेंट के अंदर प्रीमैच्योर रैप्चर ऑफ मेम्ब्रेन हो गया ना, तो लगभग दोस्तों एक वीक के अंदर डिलीवरी हो जाती है। लगभग कितने वीक में डिलीवरी हो जाती है, एक वीक के अंदर डिलीवरी हो जाती है। फिर भी ध्यान रखना preferred mode of delivery caesarean नहीं है, इसके अंदर हम कोशिश करते हैं कि क्या हो जाए दोस्तों, वेजाइनल डिलीवरी ही हो जाए। इसलिए जो प्रेफर्ड किया जाता है कि भाई ये डिलीवरी होनी चाहिए वो कौन सी होती है, वेजाइनल डिलीवरी होती है। बस अब आ जाओ हमारे क्वेश्चन पे लौट के। अब देखो क्वेश्चन क्या कह रहा है, तो पहला ऑप्शन हमने पढ़ा, क्वेश्चन आपको याद होगा कि एक फीमेल है, वो आई है, ठीक है, एक्टिव लेबर के अंदर है वो, और उसके तीन लड़के हैं, और वो उसको पता है कि लड़की होने वाली है। नर्स को ये पता लगाना है कि न्यूबॉर्न के अंदर कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं। तो मेम्ब्रेन ऑफ रैप्चर होने के कारण, और वो भी सिर्फ दो घंटे होने के कारण, ये ध्यान रखना इसमें टाइम डिसाइड कर रहा है, सिर्फ दो घंटे होने के कारण क्या नहीं हो सकता, कॉम्प्लिकेशन नहीं हो सकता। दूसरा दे, दे, दे रखा है her first child was diagnose with haemophilia, कि पहला जो बच्चा था दोस्तों उसको किस चीज से डायग्नोज था, हीमोफीलिया से, तो उसको डरना चाहिए। हाँ उसको डरना चाहिए, बिल्कुल सही बात है, लेकिन यहाँ पर बहुत अच्छी इस क्वेश्चन के अंदर है ना ये सारे ऑप्शन इसलिए दिए हैं इसने। देखो इसके पहले क्या है दोस्तों, इसके सॉरी पहले क्या उसे छोड़ो, इसके अब क्या है, गर्ल है, और लड़की जो होती है ना उसके अंदर हीमोफीलिया के सिम्टम्स नहीं आ सकते, हीमोफीलिया के कॉम्प्लिकेशंस नहीं हो सकते। She can be work only as a carrier, carrier हो सकती है वो, उसके अंदर कॉम्प्लिकेशंस नहीं आएंगे। तो उसको पहले ही दे रखा है दोस्तों कि उसके क्या है दोस्तों, उसके मान लो उसका पहला, इसे कह रहा है कि first child was diagnose with haemophilia, मान लो पहला लड़का था हीमोफीलिया, ठीक है मान लिया हीमोफीलिया है, रिस्क है अभी भी अगर लड़का होता तो, लेकिन दोस्तों यहां पर क्या है, उसकी लड़की है, और लड़की जो है दोस्तों वो क्या रहेगी, कैरियर रहेगी, इसलिए उसके पहले लड़के हीमोफीलिया होने से ये हिस्ट्री हमें रिस्क पे नहीं लाके देगी।
She had a placenta previa, placenta previa अगर होता तो कॉम्प्लिकेशंस होते, लेकिन इसमें दे रखा है इन ए प्रीवियस प्रेगनेंसी, पहले की प्रेगनेंसी है, प्रीवियस प्रेगनेंसी है ना, वो अफेक्ट नहीं करती है इस प्लासेंटा प्रीविया में इस करंट प्रेगनेंसी को, ठीक है। क्यों? क्योंकि उसका कहीं हमें दिया ही नहीं कि इस टाइम प्लासेंटा प्रीविया और पहले हुआ है तो हुआ है, वो कोई मैटर नहीं करता। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा दोस्तों that will be NSAID। She used NSAID for frequent sinus headache, क्योंकि उसको बार-बार साइनस हेडेक होता था और उस हेडेक को कम करने के लिए दोस्तों वो क्या यूज करती थी, NSAID, non steroid anti inflammatory drug use करती थी। इंडोमेथासिन, आइबुप्रोफेन मान लो सबसे अच्छा तो हेडेक में ये यूज करते हैं ज़्यादातर, जो कॉम्बिफ्लेम आती है उसमें पैरासीटामोल और आइबुप्रोफेन ही आता है ना, तो वो यूज करती थी वो। तो दोस्तों पहली चीज़ ये है कि जो एनएसएआईडी जो होती है ना दोस्तों, वो प्रेगनेंसी के दौरान क्या होती है, कॉन्ट्रा इंडिकेटेड होती है। क्या होती है, contraindicated. NSAIDs are contraindicated, contraindicated होती है, ठीक है। क्या होती है, कॉन्ट्रा इंडिकेटेड होती है, यूज नहीं कर सकते। अब जब यूज नहीं कर सकते तो मतलब क्यों, कुछ ना कुछ कॉम्प्लिकेशन होगा। तो दोस्तों कॉन्जेनाइटल एनोमलीज कोज करती है ये, क्या कोज करती है, कॉन्जेनाइटल एनोमलीज कोज कर सकती है। अब मदर ने यूज किया तो बेबी के अंदर तो होंगे ही कॉन्जेनाइटल एनोमलीज, ठीक है। तो इसमें क्या हो जाता है दोस्तों, जैसे early closure of foramen ovale, जो फोरामेन ओवेल वो दोस्तों पहले क्लोज हो जाएगा, ये हो सकता है, या फिर डक्टस जो आर्टीरियोसस है दोस्तों वो भी अर्ली क्लोज हो सकता है, डक्टस आर्टीरियोसस। और भी कोई भी, और भी कोई भी कॉन्जेनाइटल जो एबनॉर्मलिटीज वो देखने को मिल सकते हैं। तो ये इसलिए उस वो मदर है ना कॉम्प्लिकेशन पे है, उसका बच्चा जो है कॉम्प्लिकेशन पे है, क्योंकि मदर ने क्या यूज किया दोस्तों, एनएसएआईडी यूज किया था। मदर का एनएसएआईडी यूज करना यहाँ पर बच्चे के लिए क्या हो जाएगा, कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है दोस्तों वो हमें क्या कह रहा है कि एक couple who recently emigrated from Israel, देखो थोड़ा सा टफ क्वेश्चन है, समझते हैं, लेकिन बहुत सिंपल बनाएँगे उसको। एक कपल है दोस्तों, वो कहाँ से आया है, इजराइल से आया है। कहाँ से आया है, इजराइल से आया है एक कपल। टेल्स ए नर्स, नर्स को बताता है कहाँ पे, नर्स को हॉस्पिटल में बताता है, प्रीनेटल क्लिनिक में बताता है कि that they are concerned about a genetic disease, कि वो एक जेनेटिक डिजीज, ये दो टर्म है यहाँ पर, that is genetic disease that is prevalent. वो बता रहा है कि एक, एक ऐसे डिसऑर्डर है जो ज्यूइश पीपल में ज्यादा होते हैं। इजराइल में रहने वाले जो लोग हैं वो क्या हैं, ज्यूज हैं, वो यहूदी हैं, ठीक है, वहां पे यहूदी लोग रहते हैं ना, ज्यूइश रहते हैं। तो कहते हैं उन लोगों के अंदर एक जेनेटिक डिजीज क्या होती है, ज्यादा होती है, और मैं वहीं से आई हूँ। तो which genetic, which genetic blood test, कौन सा ब्लड टेस्ट नर्स को रिकमेंड करना चाहिए उस क्लाइंट के लिए जो कि उसके बच्चे के अंदर इनहेरिटेज हो सकता है, ठीक है, मतलब कि इनहेरिटेज हो सकता है, कौन सी डिजीज हो सकती है। तो इसमें हमें सिंपल सा अगर एक लाइन बताऊं ना, मैंने यार आपको वो नहीं लिखा है यहाँ पे, है ना, हिंदी वाला, इससे पिछले वाले में, एक मिनट इसको लिखवा देता हूँ फिर वापस आएंगे, नहीं तो मैं भूल जाऊंगा, फिर बाद में फिर आपको कहोगे सर इसका लिखवाया नहीं। एक लाइन में लिखना बस, कुछ नहीं लिखना। लिखो एनएसएआईडी प्रेगनेंसी के दौरान कॉन्ट्राइंडिकेटेड होती हैं। एनएसएआईडी प्रेगनेंसी के दौरान, प्रेगनेंसी के दौरान कॉन्ट्राइंडिकेटेड हो सकती हैं, कॉन्ट्राइंडिकेटेड होती हैं, हो नहीं सकती, कॉन्ट्राइंडिकेटेड होती हैं, होती हैं क्योंकि ये न्यूबॉर्न के अंदर कॉम्प्लिकेशन कोज करती हैं, क्योंकि ये न्यूबॉर्न में, न्यूबॉर्न में, क्योंकि ये न्यूबॉर्न में, न्यूबॉर्न में कॉम्प्लिकेशन कोज करती हैं, क्योंकि न्यूबॉर्न में कॉम्प्लिकेशन कोज करती है। चलो नेक्स्ट आ जाओ। तो अब इस, इस क्वेश्चन में अगर एक लाइन में अगर आपको जानना हो ना, ये बहुत सिंपल क्वेश्चन है, बस सिंपल से ये जानना होता है भाई ज्यूइश जो पीपल होते हैं या इजराइल के जो लोग होते हैं ना, उनके अंदर कौन सी डिजीज पाई जाती है। जो डिजीज पाई जाएगी दोस्तों वही तो इनहेरिटेड होगी ना, ऐसे तो है नहीं कि जो नहीं पाई जाती वो नहीं होगी। तो बस इस क्वेश्चन का सिंपल सा आंसर क्या हो जाएगा कि टे सैक जो डिजीज होती है ना दोस्तों, वो ज्यूइश पीपल के अंदर पाई जाती है। ठीक है, तो लिख लो, अभी और भी समझा दूंगा, टेंशन मत करो, अभी इसको लिखो, लिखो Jewish people, Jewish people bracket में लिख लेना इजराइल, इजराइल जो देश है के लोगों में, लोगों में टे सैक नामक, टे सैक नामक जेनेटिक डिसऑर्डर पाया जाता है, नामक जेनेटिक डिसऑर्डर अधिकता से मिलता है, ऐसे लिख लो, से मिलता है। अभी समझा भी दूंगा मैं क्या होता है ये। अब आ जाओ, पहला है ऑप्शन इसमें सिस्टिक फाइब्रोसिस। एक चीज तो ये एक क्वेश्चन बनाओ, cystic fibrosis, phenylketonuria, Tay Sachs disease, autosomal recessive disorder है, autosomal recessive disorder. Turner syndrome नहीं बोल रहा हूं, ध्यान रखना, टर्नर सिंड्रोम तो एक क्रोमोसोमल डिसऑर्डर है, ये तो, ये तो क्या है, क्रोमोसोमल डिसऑर्डर है। तो क्वेश्चन आ जाता है कि ऑटोसोमल रिसेसिव डिसऑर्डर कौन सा होता है, तो तीन तो आपको यही मिल गए, सिस्टिक फाइब्रोसिस, फिनाइल कीटोन यूरिया और टेसेक डिजीज। आ जाओ, सिस्टिक फाइब्रोसिस बहुत सिंपल डिसऑर्डर है। Cystic fibrosis is autosomal recessive disorder in which कोई भी ऐसी ग्लैंड जो म्यूकस का प्रोडक्शन करती है, तो उसका जो म्यूकस जो होता है वो दोस्तों थिक हो जाता है या फिर स्टिकी हो जाता है, थिक एंड स्टिकी हो जाता है। तो उस डिजीज को हम किस नाम से जानते हैं, सिस्टिक फाइब्रोसिस के नाम से जानते हैं। सिंपल सी बात में कि कोई भी ग्लैंड जो म्यूकस का प्रोडक्शन करती है दोस्तों, वो म्यूकस कैसा हो जाता है, थिक और स्टिकी हो जाता है, और उस डिजीज को हम किस नाम से जानते हैं, सिस्टिक फाइब्रोसिस नाम से जानते हैं। अब म्यूकस का थिक होना भी प्रॉब्लम है, कैसे दोस्तों, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के अंदर अगर हो गया तो दिक्कत, क्यों, आपकी ब्रीथिंग प्रॉब्लम आएंगी रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के अंदर अगर हो गया तो आपको एटिलेक्टिसिस के होने के चांसेज, न्यूमोनिया के होने के चांसेज, ठीक है, डिफिकल्टी इन ब्रीथिंग, कफिंग, सारे साइन आने लग जाएंगे। तो रेस्पिरेटरी सिस्टम को भी क्या करती है ये, अफेक्ट करती है। इसके अलावा जैसे पेनक्रियाटिक जूस है, ये पेनक्रियाज है, या स्वेट ग्लैंड है, स्वेलरी ग्लैंड है, ठीक है, ये अगर दोस्तों जैसे इनके अंदर स्वेट ग्लैंड है, ठीक है आपकी, तो इनके अंदर अगर कोई भी प्रॉब्लम आई तो ये भी सीक्रेट करती है। तो जो भी फ्लूइड सीक्रेट करने वाली होती है ना, वो सब क्या हो जाता है, थिक हो जाता है और वो प्रॉब्लम कोज करता है। तो ये जीआई ट्रैक्ट को भी करती हैं, जीआई ट्रैक्ट को भी करती है। इसके अलावा आपकी जो स्वेट ग्लैंड है उसको भी करती है, सेलिवरी ग्लैंड है उनको भी करती है, सेलिवरी ग्लैंड। तो ये ध्यान रखना। तो इस डिजीज को हम सिस्टिक फाइब्रोसिस के नाम से जानते हैं, ज्यादा ज्यादा डिटेल में हम नहीं पढ़ेंगे। दूसरा है फिनाइल कीटोन यूरिया। दूसरा जो डिसऑर्डर दे रखा है दोस्तों वो क्या दे रखा है, फिनाइल कीटोन यूरिया। एक इसेंशियल अमीनो एसिड होता है फिनाइल एलेनिन, फिनाइल एलेनिन। ये फिनाइल एलेनिन एक केमिकल में चेंज होता है दोस्तों, जिसका नाम क्या है, एक दूसरे अमीनो एसिड में चेंज होता है जिसका नाम क्या है, टोरोसिन, टोरोसिन में। इसको चेंज करने के लिए एक एंजाइम चाहिए जिसका नाम है हाइड्रोक्सिलेज। कौन सा एंजाइम चाहिए, हाइड्रोक्सिलेज। अगर मान लो हाइड्रोक्सिलेज एंजाइम नहीं हुआ, जो कि इस डिसऑर्डर में नहीं होता, एब्सेंट हो जाता है, माइनस एंटी मतलब एब्सेंट, याद रखने के लिए अब मैं शॉर्ट में लिखा करूंगा, कई बार लिख देता हूं मैं माइनस एंटी तो ध्यान रखना, एब्सेंट लिखता हूं मैं। हाइड्रोक्सिलेज नहीं रहा तो फिनाइल एलेनिन टोरिन के अंदर कन्वर्ट नहीं होगा, टोरिन को टोरोसिन नहीं, टोरिन। अगर अब ये टोरिन में कन्वर्ट नहीं हुआ तो फिनाइल एलेनिन है दोस्तों, उसकी जो अमाउंट है वो क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। और ये फिनाइल एलेनिन है ब्लड ब्रेन बैरियर को भी क्या कर सकता है दोस्तों, क्रॉस कर सकता है। तो जो ब्रेन से रिलेटेड जो भी सिम्टम्स है दोस्तों, नर्वस सिस्टम से रिलेटेड जो सिम्टम्स है वो आते हैं इसके अंदर। तो मेनली किसको अफेक्ट करेगा ये, नर्वस सिस्टम को क्या कर देगा दोस्तों, अफेक्ट कर देगा। तो एक दो चीज याद करने की है, एक तो फिनाइल एलेनिन याद करना, एक एंजाइम, और एक आपको याद रखना है टोरिन, ठीक है। तो कौन से एंजाइम की कमी से होता है, कौन सा डिसऑर्डर है, ऑटोसोमल रिसेसिव है, क्या बढ़ता है, फिनाइल एलेनिन बढ़ता है, फिर क्या हो जाता है, किसको अफेक्ट करेगा, नर्वस सिस्टम को अफेक्ट करेगा, ब्रेन की ग्रोथ नहीं हो पाएगी सही से, मेंटल रिटार्डेशन, ये सब चीजें देखने को इसमें मिलेगी। चलो दो और बच गए, एक बच गया दोस्तों टर्नर सिंड्रोम। तो यहाँ ये तो सिंपल ही है, बता देता हूँ, आपने सुना भी होगा कि भाई छियालीस क्रोमोसोम होने चाहिए किसी भी फीमेल के अंदर, छियालीस क्रोमोसोम होते हैं, पैंतालीस क्रोमोसोम होंगे, इसके अलावा दो क्रोमोसोम कौन से होंगे दोस्तों, पैंतालीस प्लस एक्स एक्स होंगे, फीमेल के अंदर एक्स एक्स होंगे, अगर वैसे क्या होते, चौवालीस प्लस एक्स एक्स होंगे, दो ये होंगे ना, चौवालीस प्लस एक्स एक्स, चौवालीस पैंतालीस और ये छियालीस हुआ। लेकिन दोस्तों इसके अंदर क्या होता है इस डिसऑर्डर के अंदर कि एक्स तो होता है लेकिन जो दूसरा जो एक्स है ना फीमेल के अंदर वो नहीं होता, तो उसको हम ओ लिख देते हैं कई बार, पैंतालीस एक्स ओ, ठीक है, पैंतालीस एक्स ओ पाया जाता है। मतलब कि दोस्तों जो छियालीसवां जो क्रोमोसोम है वो छियालीसवां क्रोमोसोम क्या रहता है, एब्सेंट रहता है, सिर्फ पैंतालीस क्रोमोसोम ही इसके अंदर पाए जाते हैं। एक्चुअली में क्या होता है, छियालीस होते हैं और छियालीस में क्या होते हैं दोस्तों, वो एक्स एक्स होते हैं, सबके अंदर छियालीस होते हैं। फीमेल के अंदर एक्स एक्स होते हैं सेक्स क्रोमोसोम, दो प्रकार के क्रोमोसोम होते हैं, एक ऑटोसोमल और एक सेक्स क्रोमोसोम। ऑटोसोमल चौवालीस होते हैं और दो क्रोमोसोम सेक्स क्रोमोसोम होते हैं जो हमारा सेक्स डिफाइन करते हैं। वो दोनों क्रोमोसोम फीमेल के अंदर एक्स एक्स होते हैं, मेल के अंदर एक्स वाई होते हैं। अब यहाँ पर एक एक्स तो रहता है फीमेल के अंदर, दूसरा एक्स नहीं रहता, तो उसे हम किस नाम से जानते हैं दोस्तों, इसे हम टर्नर सिंड्रोम के नाम से जानते हैं। तो पैंतालीस एक्स ओ किसका पैटर्न है दोस्तों, टर्नर सिंड्रोम का पैटर्न है। ये आपको क्या रखना है, याद रखना है। अब इस, इस क्वेश्चन में सिर्फ ये पूछा था कि भाई ज्यूइश जो पीपल होते हैं उनकी हो रही है तो कौन सी डिजीज होने के चांसेस रहेंगे, तो टे सैक डिजीज। एक्चुअली में टे सैक डिजीज क्या है, एक ब्रिटिश ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट था, उसका नाम टे था, इतना याद रख लो, पूरा नाम याद रखोगे बिना काम की चीज है। और उसको ये डिसऑर्डर हो गया था, और ये जो डिसऑर्डर जिसने खोजा उसका नाम क्या था, सेक्स था। तो टे सैक उसके नाम से पड़ा है, Tay Sachs disease, Tay Sachs disease उसके नाम से पड़ा है। इस डिजीज के अंदर क्या होता है दोस्तों, इस डिजीज के अंदर लाइसोसोम के अंदर पाए जाने वाला एक एंजाइम होता है। लाइसोसोम के अंदर जो हमारा लाइसोसोम है उसके अंदर पाया जाने वाला एक एंजाइम होता है हेक्सोज एमाइनिडेज, हेक्सोज एमाइनिडेज। ये एंजाइम क्या करता है दोस्तों, ब्रेक डाउन करता है, break down of ganglioside. Ganglioside का क्या करता है दोस्तों, ब्रेक डाउन करता है। अब ये एंजाइम नहीं होगा तो गैंग्लियोसाइड का क्या हो जाएगा, डिपोजिशन हो जाएगा। और ये भी सेम क्या किसको अफेक्ट करेगा, नर्वस सिस्टम को अफेक्ट करेगा। तो ये भी सेम किसको अफेक्ट करता है दोस्तों, नर्वस सिस्टम को क्या कर देता है, अफेक्ट कर देता है। बस अब इतना ध्यान रख लेना कि इजराइल के लोगों में, ज्यूज लोगों के अंदर सबसे ज्यादा होने वाला डिसऑर्डर कौन सा होता है, टे सैक डिजीज होता है। जेनेटिक डिसऑर्डर्स के अंदर बात कर रहे हैं हम, ठीक है। जेनेटिक डिसऑर्डर में टे सैक होता है, वो फीमेल वहां पर रही है तो उसको किस कौन से डिसऑर्डर होने के चांसेस रहेंगे, टे सैक होता क्या है वो मैंने आपको सब बता दिया, इस क्वेश्चन के बारे में मैंने आपको लिखवा भी दिया। इसके बाद हम पढ़ते हैं next question, question number sixty four. Next question हमारे सामने क्या है दोस्तों कि a nurse is teaching a a nurse is teaching a child birth class, ठीक है, मतलब बच्चे का जो बर्थ होता है वो कैसे होता है उसके बारे में, चाइल्ड बर्थ क्लास हो गई। Child birth class to a group of pregnant woman, pregnant woman को वो पढ़ा रही है कि भाई कैसे कैसे बर्थ होता है उन सब के बारे में वो बता रही है, हर चीज प्रेगनेंसी के बारे में बता रही है, ऐसे मान लो आप सब। One of the woman ask the nurse, एक फीमेल है ना वो पूछती है, जिसको क्वेश्चन पूछने में आता है मजा, तो चुप नहीं रह सकती, वो पूछती है नर्स से कि what point during the pregnancy does the embryo becomes a foetus, कि भाई मेरे को तो ये बता कि जो एम्ब्रियो है ना वो फीटस में कब चेंज हो जाता है, बस मुझे तो ये बता दे और बाकी काम तो छोड़।
तो नर्स उसको क्या बताएगी? बस सिंपल सी बात है, ये बताएगी जो राइट आंसर होगा। तो भाई कब हो जाता है? तो हम जानते हैं दोस्तों कि जीरो से जीरो से और दो वीक तक क्या रहता है? ओवम रहता है। जीरो से दो वीक तक क्या रहता है दोस्तों? ओवम रहता है। तीन से और लगभग आठ वीक तक क्या रहता है दोस्तों? एम्ब्रियो रहता है। जब आठ वीक कंप्लीट कर लेगा ये तो उसके बाद क्या हो जाएगा ये? फीटस। तो आठ वीक कंप्लीट या फिर नाइन्थ वीक से, ठीक है, या फिर आठ वीक से लिख लो कि कंप्लीट कर लिया ना, नाइन वीक भी लिखा हुआ आ सकता है, चलो नाइन लिख लो, नाइन वीक से लेकर और बर्थ तक। कुछ बुक्स में आपको ऐसे ही मिल जाएगा कि मतलब कंप्लीटेड एट्थ वीक, तो वो भी सही है, ठीक है, इस क्वेश्चन में भी ये ऐसे ही मिलेगा हमें। तो नाइन वीक से और बर्थ तक क्या कहलाएगा दोस्तों? वो फीटस कहलाएगा। इसके बाद जन्म हो गया उसका, तो जीरो से और अट्ठाईस दिन तक, जीरो से और अट्ठाईस दिन तक वो क्या कहलाएगा? न्यूबॉर्न कहलाएगा या नियोनेट कहलाएगा, न्यूबॉर्न या नियोनेट। इसके बाद दोस्तों जीरो से लेकर और एक साल तक का बच्चा क्या कहलाता है? इन्फेंट कहलाता है। और एक से और तीन साल का क्या कहलाता है? टोडलर कहलाता है, टोडलर। और तीन से और छह साल का क्या कहलाता है? प्री स्कूलर कहलाता है। और छह से और बारह साल का क्या कहलाता है? स्कूल गोइंग। वैसे फीमेल के अंदर ये अलग है ना, स्कूल गोइंग में थोड़ा छह से दस फीमेल के अंदर है, छह से बारह मेल के अंदर है, लेकिन आप इतना याद रख लो छह से बारह। और बारह के बाद में क्या कहलाएगा वो? एडोलसेंट। बारह के बाद क्या कहलाएगा? एडोलसेंट। बस इतने याद रख लो आप तो बहुत हैं। अब यहां पर ये क्वेश्चन पूछ रहे हैं, देखो कि एम्ब्रियो कब फीटस बन जाता है। पहला दे रखा है कि during the eighth week of pregnancy, जब आठवां वीक हो जाता है तब। दूसरा देखा at the end of second week of pregnancy, भाई दूसरे वीक के एंड में है वो, तो क्या कहलाएगा? देखो जीरो टू टू वीक हमने क्या पढ़ा है, उसको ओवम पढ़ा है, तो अभी तो वो सेकंड वीक ऑफ प्रेगनेंसी में तो वो ओवम ही रहेगा। फर्टिलाइज हो गया, ओवम कहलाएगा। When the periods of conception are visualized on the sonogram, ये कह रहा है कि जब हम अल्ट्रासोनोग्राफ करते हैं तो जब वो दिखने लग जाता है ना, तब वो फीटस कहलाता है। तो ऐसा तो है नहीं, एक एम्ब्रियो को भी हम देख सकते हैं, एक एम्ब्रियो को भी हम देख सकते हैं, ठीक है। शायद मोस्टली के अंदर यहाँ पर ओवम की जगह एम्ब्रियो लिख रखा है उन्होंने, लेकिन जीरो से और दो वीक तक हम पढ़ते हैं तो क्या कहलाता है दोस्तों? जीरो से दो वीक तक ओवम कहलाता है। ये भी आपको कंट्रोवर्शियल हो सकता है कि सर आठवें वीक के दौरान तो एक्चुअली में देखा जाए तो वो एम्ब्रियो ही है, लेकिन इन चारों में अगर हम बेस्ट ऑप्शन देखें दोस्तों तो आपको कौन सा ऑप्शन चुनोगे आप खुद बताओ। हमें मानता हूं कि आपको कंफ्यूज होगा, मुझे भी हुआ ये कि भाई एट्थ वीक के अंदर है तो उस दौरान तो क्या कहलाएगा दोस्तों, आपको एम्ब्रियो कहलाएगा। लेकिन ये यही पूछ रहा है कि भाई एम्ब्रियो फीटस बन जाएगा, तो मतलब वो बताना चाह रहा है भाई कब बन जाएगा। तो इन चारों ऑप्शनों के अंदर आपको बेस्ट ऑप्शन क्या मिलेगा भाई एट्थ वीक ऑफ प्रेगनेंसी से स्टार्ट हो जाएगा वो बनना। जैसे एट्थ वीक वो कंप्लीट करेगी उसके बाद में वो क्या कहलाएगा दोस्तों, वहां पे फीटस कहलाएगा। इसलिए इसका आंसर क्या माना जाएगा, during the eighth week of pregnancy.
आप इसमें इस तरीके से लिखो ताकि ये क्वेश्चन भी रहे, आपका कंसेप्ट भी नहीं बिगड़े। लिखो एट वीक होते ही, एट वीक होते ही ऐसे लिखो, ओवम सॉरी एम्ब्रियो होते ही एम्ब्रियो फीटस में कन्वर्ट हो जाता है, फीटस में कन्वर्ट हो जाता है। ऐसे मानते हैं कि एम्ब्रियो जब तक रहता है ना आठ वीक तक, जब तक उसकी स्ट्रक्चर एक ह्यूमन के जैसी नहीं होती, जैसे ही वो फीटस में मतलब तब फीटस में आने लग जाता है, आठ वीक के बाद लगभग ऑर्गेनाइजेशन होने लग जाता है खत्म। तो उस दौरान क्या होगा दोस्तों कि उसकी जो स्ट्रक्चर है ना वो एक ह्यूमन जैसे दिखने लग जाती है, और जब दिखने लग जाती है तब हम उसको किस नाम से जानते हैं दोस्तों, फीटस के नाम से जानते हैं। ऑर्गेनाइजेशन मतलब ये है कि वो सारे ऑर्गन्स जो पूरी तरह से डेवलप नहीं हुए लेकिन हर सिस्टम बन गया, और आगे वो सिस्टम और ज्यादा क्या होता जाएगा दोस्तों, मैच्योर होता जाएगा, ठीक है। इसलिए हम उसको क्या कहने लग जाते हैं, फीटस कहने लग जाते हैं। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर हो जाएगा दैट will be first. बस इतना छोटा सा रैशनल हो जाएगा एक लाइन का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, एक क्लाइंट एट 35 वीक जेस्टेशन, ठीक है, 35 वीक की जेस्टेशन पे है, पहली चीज इंपॉर्टेंट। आज के nurse why her breathing has become more difficult, वो कह रहे हैं कि मेरे को ना आजकल थोड़ा सा सांस लेने में क्या हो रही है दोस्तों, दिक्कत हो रही है। तो नर्स क्या रेस्पॉन्ड करती है उसको, नर्स रेस्पॉन्ड करती है, पहला ऑप्शन इसमें दे रखा है वो है कि नर्स रेस्पॉन्ड करे कि आपका जो लोअर रिब केज है ना वो क्या हो गया, रेस्ट्रिक्ट हो गया। जबकि दोस्तों प्रेगनेंसी के दौरान लोअर जो रिब केज है वो क्या होता है, एक्सपेंड होता है, और यहाँ पर क्या लिख रखा है, रेस्ट्रिक्ट होता है। तो ये क्या दे रखा है दोस्तों, गलत दे रखा है, इसके कारण तो नहीं होता, एक्सपेंड होगा। Your diaphragm has been displaced upward, बिल्कुल सही, डायफ्राम जो है ऊपर की तरफ उठ जाता है। अब उसका कारण क्या है भाई, फंडल हाइट बढ़ती है, और जब फंडल हाइट बढ़ेगी तो फंडस ऊपर की तरफ धक्का देगा और डायफ्राम भी ऊपर की तरफ धक्का लगेगा, तो वो किस तरफ जाएगा दोस्तों, ऊपर की तरफ जाएगा। और ऊपर की तरफ जाएगा तो उसके कारण जो लंग्स की जो कैपेसिटी है ना, टोटल लंग कैपेसिटी है दोस्तों, वो क्या हो जाती है, कम हो जाती है। अभी उसके बारे में हम बात करेंगे। इस क्वेश्चन का राइट आंसर भी यही होगा। There is an increase in the size of your lungs, तो साइज ऑफ लंग्स पे कोई भी फर्क नहीं पड़ता, जिस जैसी साइज है ना, साइज चेंज नहीं होती है लंग्स की, ठीक है, लंग्स की साइज में कोई चेंज नहीं होता। There is an increase in the height of the rib cage, कि हाइट बढ़ जाएगी दोस्तों, हाइट नहीं बढ़ती, एक्सपेंड होता है वो। रिब केज क्या होता है, एक्सपेंड होता है, हाइट मतलब ऊपर की तरफ जा रहा है, ऐसे नहीं, रिब केज एक्सपेंड होता है, जो ये रिब्स बनी हुई है ना, ये सारा केज बना रहा है ये, तो ये क्या कहलाता है, रिब केज कहलाता है। कहीं आप सोचा सर ये नहीं बताया आपने रिब केज क्या होता है, ठीक है। केज का मतलब एक तरह से हो गया जेल होती है ना, जेल, ठीक है, पिंजरा, तो रिब का बना हुआ पिंजरा, रिब केज, जिसमें अपने जो डेलिकेट जो ऑर्गन है, एक सॉफ्ट ऑर्गन है, वो क्या रहे, सुरक्षित रहे, इसलिए रिब केज हमारा यूज होता है। तो ये भी गलत हो गया, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, सेकंड हो जाएगा। चलो एक बार इनकी बात करते हैं, फिर वापस से आएंगे। लगभग जो ट्रांसवर्स जो डायमीटर है ना वो लगभग दो सेंटीमीटर बढ़ता है। अब ये क्वेश्चन ही आया है इसमें कि भाई क्या कारण है कि सांस लेने में, ब्रीथिंग में प्रॉब्लम होती है, थोड़ी बहुत जीआई ट्रैक्ट में भी प्रॉब्लम्स होती है, ध्यान रखना, कॉन्स्टिपेशन होता है फीमेल को, ठीक है। इसी कारण लाइटनिंग, लाइटनिंग के दौरान फीमेल ब्रीथिंग में भी उसको आराम आ जाता है और कॉन्स्टिपेशन वाले सिम्टम में वो भी आ जाता है। लगभग दोस्तों चार सेंटीमीटर डायफ्राम कितना ऊपर एलिवेट होता है दोस्तों, चार सेंटीमीटर ऊपर चला जाता है। और चेस्ट सर्कमफेरेंस जो है दोस्तों वो पांच से और सात सेंटीमीटर। लेकिन अगर ऑप्शन में पांच से सात नहीं मिले और आपको एवरेज पूछे, एक ही ऑप्शन में मिले दोस्तों, तो छह सेंटीमीटर करके आना, ये भी ध्यान रखना। अब ऑप्शन में मान लो एक तो क्वेश्चन है कि बच्चे चेस्ट सर्कमफेरेंस कितना बढ़ता है, और उसके ऑप्शन में आएंगे दो से तीन, तीन से चार, चार से पांच और पांच से सात। एक क्वेश्चन आए उसमें ऑप्शन में आपको पांच, छह, सात और आठ। अब तो आप गए ना काम से, आपने तो पांच से सात पढ़ा है, तो क्या तो आप पांच करके आओगे या सात करके आओगे, क्योंकि दोनों ही मत करके आओ, फिर आप क्या करके आओगे, छह करके आओगे। इसको भी थोड़ा सा ध्यान रख लेना। इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन, रेस्पिरेटरी रेट में क्या चेंज होता है, ध्यान रखना no change, no change. Tidal volume क्या होती है दोस्तों, इंक्रीज होती है, ध्यान रखना। टाइडल वॉल्यूम लगभग चालीस परसेंट टाइडल वॉल्यूम क्या हो जाती है दोस्तों, इंक्रीज हो जाती है, लगभग छह सौ पिचहत्तर एम एल के करीब हो जाती है शायद, देख लेना। टोटल लंग कैपेसिटी भी क्या होती है दोस्तों, कम होती है। मैंने आपको अभी बताया था डायफ्राम के ऊपर जाने के कारण लंग्स की जो कैपेसिटी है वो क्या हो जाएगी दोस्तों, कम होगी, तो वो क्या हो जाती है, कम हो जाती है। लगभग ये बयालीस सौ एम एल से घटके और चार हजार एम एल हो जाती है। फीमेल के लिए ये मेल वाला पढ़ा होगा आपने, वो थोड़ा सा अलग है, ठीक है। तो वो बयालीस सौ से चार हजार एम एल हो जाती है, लगभग ये कम हो जाती है पांच परसेंट के करीब, ऐसे याद रख लेना। लगभग पांच परसेंट क्या हो जाती है दोस्तों, टोटल लंग कैपेसिटी क्या हो जाती है, कम हो जाती है। मैं सारे बता दी ना आपको, मैं ये नहीं चाहता कि रेस्पिरेटरी रेट बता दिया खत्म, ठीक है। इसके बाद में दोस्तों क्वेश्चन आता है कि pregnancy is the state of, simple से एक लाइन का क्वेश्चन आएगा, तो ध्यान रखना प्रेगनेंसी के अंदर दोस्तों थोड़ा सा क्या हो जाता है, रेस्पिरेटरी एल्कलोसिस हो जाता है। तो pregnancy is the state of आए क्वेश्चन में, तो क्या करके आओगे, रेस्पिरेटरी एल्कलोसिस। चार ऑप्शन आ जाएंगे, metabolic acidosis, metabolic alkalosis, respiratory acidosis and respiratory alkalosis. Sub costal angle, ये कोस्टल जब जाती है यहाँ पर मिलती है जब स्टर्नम पे, तो जो एंगल जो बनता है ना उसे हम किस नाम से जानते हैं, सब कोस्टल एंगल के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये है, तो ये वाला जो एंगल है ये क्या कहलाता है, सब कोस्टल एंगल कहलाता है। तो ये भी चेंज हो जाता है, सीधा सा एक क्वेश्चन बनेगा दोस्तों, कितना डिग्री हो जाता है, तो अड़सठ से लेकर और एक सौ तीन डिग्री हो जाता है। ये सिंपल सा एक क्वेश्चन बन सकता है कि सब कोस्टल एंगल कितना हो जाता है, तो अड़सठ डिग्री से बढ़कर कितना हो जाता है, एक सौ तीन डिग्री हो जाता है, ठीक है। कितना हो जाता है, अड़सठ डिग्री से बढ़कर एक सौ तीन डिग्री, क्योंकि ऊपर की तरफ उठेगा ना, तो जैसे कोई भी चीज ऊपर उठेगी तो ये ऐसे फैलेगा और फैलेगा तब एंगल बढ़ेगा, तो एक सौ तीन डिग्री एंगल हो जाता है। चलो वापस से आ जाते हैं क्वेश्चन पे, लिखो लिखो प्रेगनेंसी के दौरान, प्रेगनेंसी के दौरान दौरान फंडल हाइट के बढ़ने से, फंडल हाइट के बढ़ने से, फंडल हाइट के बढ़ने से डायफ्राम, डायफ्राम ऊपर की तरफ डिस्प्लेस हो जाता है, डायफ्राम ऊपर की तरफ, अपवर्ड लिख लो, डायफ्राम अपवर्ड, ताकि याद रहे कि भाई आंसर क्या था। मैं थोड़ी सी अंग्रेजी वर्ड इसलिए यूज करता हूँ इनमें रैशनल में, ताकि थोड़ा सा आपको ध्यान ऑप्शन में जाए ना तो आपको दिमाग घूम जाएगी, हाँ भाई यही हमने पढ़ा है। तो डायफ्राम अपवर्ड डिस्प्लेस होता है, डायफ्राम अपवर्ड डिस्प्लेस होता है, ब्रैकेट में लिखना चाहो तो लिख लेना 4 सेंटीमीटर, जिससे, जिससे फीमेल को, जिससे फीमेल को ब्रीथिंग डिफिकल्टी होती है, जिससे फीमेल को ब्रीथिंग, ब्रीथिंग डिफिकल्टी, जिससे फीमेल को ब्रीथिंग डिफिकल्टी होती है, जिससे फीमेल को, इसकी निब घिस गई पेन की लिखते लिखते हमारी, जिससे फीमेल को ब्रीथिंग डिफिकल्टी होती है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट जो हमारे सामने क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 66, वो क्या बता रहा है कि एक nurse at the prenatal clinic, एक नर्स है दोस्तों प्रीनेटल क्लिनिक पे, वो एग्जामिन करती है क्लाइंट को और ये डिटरमाइन करती है कि that her uterus has risen out of the pelvis, कि उसका यूट्रस जो है ना, जो पेल्विक कैविटी है उससे कहां आ चुका है दोस्तों, ऊपर की तरफ आ चुका है। And now an abdominal organ, अब एब्डोमेन में आ गया है। तो एक नर्स ने ये पता लगाया कि प्रीनेटल क्लिनिक के अंदर एग्जामिन करती है, उसने ये पाया कि उसका जो यूट्रस है वो ऊपर की तरफ उठकर पेल्विक से एब्डोमिनल ऑर्गन बन गया। क्वेश्चन सीधा सा है कि कौन सी वीक के ऊपर ये होता है। तो दोस्तों एक्चुअली में ये एंड ऑफ 12 वीक पे होता है, लेकिन इस क्वेश्चन में कोई ऑप्शन ऐसा है ही नहीं, 13 वीक से माना जाता है, हम, हम हमेशा and by end of 12 week मानते हैं, बारहवें वीक के खत्म होने के बाद में। जैसे हमने वहां पे देखा था ना एम्ब्रियो फीटस वाला, सेम वैसा ही क्वेश्चन है इसमें। अब जो ऑप्शन है इसके अंदर, तो सबसे बेस्ट जो ऑप्शन है दोस्तों वो क्या माना जाएगा कि भाई 12 वीक ऑफ प्रेगनेंसी, किस वीक के ऊपर हो जाएगा दोस्तों, 12 वीक। जैसे ही 12 वीक एंड होता है तो उसी के साथ में क्या हो जाता है दोस्तों, ये एक जो ऑर्गन है एब्डोमिनल जो ऑर्गन है वो, सॉरी पेल्विक जो ऑर्गन है वो एब्डोमिनल में बदल जाता है। कौन? यूट्रस। कौन? यूट्रस। यूट्रस कौन सा ऑर्गन हो जाता है? पेल्विक से एब्डोमिनल। क्यों? क्योंकि यूट्रस ऊपर की तरफ आएगा और यूट्रस जैसे जैसे ग्रोथ करेगा ऊपर की तरफ आएगा, ऊपर की तरफ आएगा तो पेल्विस से एब्डोमिनल ऑर्गन बन जाएगा। तो इस क्वेश्चन में बेस्ट जो आंसर होगा वो 12 वीक ऑफ प्रेगनेंसी होगा। लेकिन मैं, मैं खुद भी अगर 13 और ऑप्शन में होता तो मैं 13 करके आता, 12 नहीं करके आता, ठीक है। जैसे वहां पर मैं बताया था आपको, तो जो कंफ्यूजन है वो मैं आपको खुद बता दूंगा कि यहाँ आपको कंफ्यूजन हो रहा होगा और वो बात बिल्कुल सही है, वो हो जाता है। चलो अब क्वेश्चन, क्वेश्चन हो गया, इसका राइट आंसर है 8 वीक ऑफ प्रेगनेंसी में नहीं रहेगा, 10 वीक में नहीं रहेगा, एट, इसमें कोई बताना 18 में और भी ज्यादा हो जाएगा, तो इन दोनों में सूटेबल जो आंसर होगा that will be 12 week of pregnancy. चलो एक बार थोड़ा, थोड़ा सा यूट्रस के बारे में बता देता हूँ। यूट्रस का वेट जो होता है ना वो लगभग 50 से 80 ग्राम होता है नॉन प्रेगनेंसी के अंदर, एनपी मतलब नॉन प्रेगनेंसी। लेकिन आप एज एवरेज कितना होता है दोस्तों, 60 सेंटीमीटर होता है। और प्रेगनेंसी के दौरान जो वेट जो हो जाता है ना वो नब्बे से लेकर, सॉरी, 900 से लेकर और 1000 ग्राम तक हो जाता है।
इसकी जो लेंथ जो है वो 7.5 सेंटीमीटर से बढ़कर और 35 सेंटीमीटर हो जाती है। यूट्रस की अगर लेंथ पूछे तो वो याद रखना है ना, बाकी चीज याद रखने की जरूरत नहीं है, लेंथ लेंथ याद रख लो, विड्थ याद रखने की जरूरत नहीं है। कैपेसिटी जो है ना बहुत ज्यादा बढ़ जाती है, लगभग 500 से लेकर और 1000 गुना तक यूट्रस की कैपेसिटी क्या हो जाती है दोस्तों, इंक्रीज हो जाती है। यूट्रस की कैपेसिटी 500 से लेकर और 1000 गुना तक क्या हो जाती है दोस्तों, बढ़ जाती है। इसके बाद शेप, शेप की अगर हम बात करें दोस्तों तो नॉन प्रेग्नेंट जो स्टेट है ना उसके अंदर इसकी जो शेप होती है ना वो कैसी होती है, पायरीफॉर्म होती है। कैसी शेप होती है, पायरीफॉर्म शेप पाई जाती है। फिर उसके बाद में बात करेंगे दोस्तों हम 12 वीक पे, फिर 28 वीक पे और 36 वीक पे। तो थोड़ा सा बता देता हूँ, यहीं पे याद हो जाएगा कि 28 वीक पे भी वापस कैसी शेप हो जाती है दोस्तों, आपकी पायरीफॉर्म ही हो जाती है। कैसी हो जाती है, पायरीफॉर्म, या फिर इसे ही ओवॉइड भी बोलते हैं। यहाँ पे हम किस नाम से जानेंगे इसको, ओवॉइड, ओवल शेप, अंडे की जैसी शेप हो जाती है किसकी, यूट्रस की। तो पायरीफॉर्म और कैसी हो जाती है दोस्तों, ओवॉइड हो जाती है। ठीक है, इसके बाद में 12 वीक और इसके बाद में है 36 वीक के बाद में। तो 12 वीक के ऊपर लगभग इसकी जो शेप होती है वो कैसी होती है दोस्तों, स्फेरिकल शेप हो जाती है। और 36 वीक के बाद इसकी जो शेप हो जाती है वो कैसी हो जाती है, ग्लोब्यूलर शेप हो जाती है। कैसे शेप हो जाती है, ग्लोब्यूलर शेप हो जाती है। ठीक है, तो ये आप थोड़ा सा याद रख लेना, सीधे क्वेश्चन बनेंगे इसमें। अब एक बार थोड़ा सा फंडल हाइट का और देख लेते हैं। फंडल हाइट, इससे भी क्वेश्चन बन सकता है आपको। एक बहुत अच्छी सी ट्रिक बताऊंगा जिससे आपको फंडल हाइट हमेशा के लिए याद हो जाएगी। आपको 3 स्टेशन बनाने हैं। एक जो स्टेशन है आपको वो सिम्फाइसिस प्यूबिस है, एक जो स्टेशन है दोस्तों आपका वो अम्बिलिकस है, और एक जो स्टेशन है आपका वो जीफॉइड प्रोसेस है। कई बार एनसीफॉर्म कार्टिलेज भी लिखा हुआ जाता है, तो कंफ्यूज मत हो जाना, कहीं आप सोचो यार ये नया वर्ड आ गया एक, तो दोनों याद रख लेना। एनसीफॉर्म कार्टिलेज भी लिखा हुआ आ सकता है, जीफॉइड प्रोसेस भी लिखा हुआ आ सकता है। 3 स्टेशन है आपके पास में, कोई गाड़ी जा रही है ऊपर की तरफ, ऐसे जा रही है ऊपर गाड़ी, और 3 स्टेशन उसको मिल गए। एक सिम्फाइसिस प्यूबिस मिल गया, एक मिल गया उसको अम्बिलिकस, और एक मिल गया उसको जीफॉइड प्रोसेस। और उस गाड़ी की जो स्पीड है ना दोस्तों वो 4 के हिसाब से चलती है, 4 किलोमीटर पर घंटे के हिसाब से चल रही है, पर मिनट मान लो आप, ठीक है, उस हिसाब से वो चल रही है। और वो उसने स्टार्ट किया था दोस्तों 12 किलोमीटर से चलना स्टार्ट किया था, तो इसको 12 को वीक, हम वीक बोलेंगे, अब समझाने के लिए बता रहा हूं। अब वो गाड़ी आगे जा रही है तो 12 के बाद वो कहां मिलेगी, 16 पे, 16 के बाद कहां मिलेगी वो, 20 पे, और फिर वो कहां पे मिलेगी, 24 पे, फिर कहां मिलेगी 28 पे, फिर कहां मिलेगी 32 पे, फिर कहां मिलेगी 36 पे। ठीक है, इस प्रकार मिलेगी। अभी 40 अभी बताऊंगा क्या होता है। तो अब देखो बिल्कुल सिंपल है याद करना। मेन जो स्टेशन है ना उसके बीच बीच में दो दो डिजिट्स आ रही हैं, दो बार आ रही हैं। देखो बारह आया, ये तीन मेन स्टेशन तीन है, सिम्फाइसिस प्यूबिस, अम्बिलिकस और जिफॉइड प्रोसेस, उसके बीच में दो आए, बारह चार सोलह चार बीस, फिर मेन आ गया चौबीस, फिर दो छोटे स्टेशन आए अट्ठाईस और बत्तीस, फिर मेन स्टेशन आ गया छत्तीस। तो दो बीच बीच में क्या आ रहे हैं दोस्तों, छोटे स्टेशन आ रहे हैं, फिर मेन स्टेशन आ रहा है, बस सिंपल है। ठीक है, बारह किलोमीटर पे पहुंचा, सोलह किलोमीटर पहुंचा, बीस किलोमीटर पहुंचा, चौबीस पे पहुंचा, अट्ठाईस, बत्तीस और छत्तीस किलोमीटर तक ये पहुंच गया। फिर इसके बाद आगे हम बात करेंगे। तो क्वेश्चन आ जाता है कई बार कि बारह वीक के ऊपर कहाँ रहता है, सिम्फाइसिस प्यूबिस पे, चौबीस वीक पे कहाँ रहता है, अम्बिलिकस, छत्तीस वीक पे कहाँ रहता है, जिफॉइड प्रोसेस। कई बार ऐसा भी आ जाता है दोस्तों कि सिक्सटीन वीक पे कहाँ होगा, तो थोड़ा सा आप इसको ध्यान रख लेना। अब आप एक बात बताओ कि ये यहां से यहां आने में और यहां से यहां जाने में कहां जाने में से ज्यादा टाइम लगेगा? तो आप कहोगे सर यहां से यहां तो ये चार ही किलोमीटर जा रहा है और यहां कितना जा रहा है, ये आठ किलोमीटर जा रहा है। या वीक के अंदर मानो तो यहाँ चार वीक जा रहा है और यहाँ पर कितने वीक जा रहा है दोस्तों, आठ वीक, मतलब कितना ऊपर है, ऊपर है ना। तो दोस्तों इसको याद करने के लिए आपको याद रखना, जो चीज पास है वो एक बटा तीन रहेगी, जो दूर है वो क्या रहेगी, दो बटा तीन। तो कोई पूछे कि सोलह वीक के ऊपर क्या पोजीशन रहती है, फंडल हाइट कहाँ रहती है, सोलह वीक के ऊपर फंडल हाइट कहाँ होती है, तो आप क्या कहोगे, सिम्फाइसिस प्यूबिस से एक बटा तीन दूरी पर और अम्बिलिकस से दो बटा तीन दूरी पर, यही कहोगे ना। देखो ये पास है तो एक बटा तीन और ये दूर है तो ये दो बटा तीन दूरी पर। क्वेश्चन आएगा कि बीस वीक पे क्या कंडीशन होती है, अब ये पास हो गया, ये एक बटा तीन हो गया और ये क्या हो गया दोस्तों, दूर हो गया, ये कितना हो गया, दो बटा तीन। तो अम्बिलिकस का पूछे, सॉरी ये पूछे कि बीस वीक पे कितना होता है, तो क्या बताओगे बीस वीक पे अम्बिलिकस एक बटा तीन होता है और सिम्फाइसिस प्यूबिस कितना होता है, दो बटा तीस। चौबीस वीक पे तो डायरेक्ट क्वेश्चन पूछेगा कि कहाँ होता है, तो अम्बिलिकस। फिर अट्ठाईस वीक पे भी सेम पूछ सकता है आपसे, तो अट्ठाईस वीक पे वही बताओगे कि एक बटा तीन अम्बिलिकस से होगा और दो बटा तीन कहां से होगा, जिफॉइड प्रोसेस से। बत्तीस वीक पे पूछेगा तो कैसे बताओगे कि भाई एक बटा तीन किससे होगा, बत्तीस वीक पे जिफॉइड प्रोसेस से होगा और दो बटा तीन कहां से होगा, अम्बिलिकस से होगा। इसके बाद छत्तीस वीक पे पूछेगा, सीधा जिफॉइड प्रोसेस होगा। छत्तीस वीक के बाद हो जाती है दोस्तों क्या, इंगेजमेंट। अब इंगेजमेंट होने के कारण जो फंडल जो हाइट है वो क्या हो जाती है दोस्तों, कम हो जाती है, लाइटनिंग हो जाती है। तो फंडल हाइट चालीस वीक के ऊपर भी कहां पाई जाती है, बत्तीस वीक के बराबर ही पाई जाती है, क्योंकि वो बढ़ रही है। और फंडल हाइट जब बेबी नीचे की तरफ चला जाएगा तो उसे एंगेजमेंट बोलेंगे, तो बेबी के नीचे जाने के कारण जो फंडल हाइट है वो क्या होगी, कम होगी। फंडल हाइट कहाँ आ जाएगी, वापस से बत्तीस वीक पे आ जाएगी, बत्तीस वीक पे आ जाएगी। तो चालीस वीक पे और बत्तीस वीक पे समान पाई जाती है। कोई पूछे चालीस वीक पे कहाँ होती है, तो वही बताओगे सेम, यहाँ से एक बटा तीन और यहाँ से दो बटा तीन होती है। ठीक है, बस इससे सिंपल तरीका कोई हो नहीं सकता है। अगर ये भी आपको याद नहीं हो रहा तो इसको रटो और आगे बढ़ो।
तो इस क्वेश्चन का आंसर लिख लो, उसी की तरह लिखेंगे एक कि हमारा कॉन्सेप्ट भी नहीं गिरे। और ये क्वेश्चन से ट्वेल्व वीक के एंड से, एंड से यूट्रस, यूट्रस पेल्विस, पेल्विक लिख लो, इसमें तो पेल्विस लिखा हुआ है, पेल्विक से एब्डोमिनल ऑर्गन बन जाता है, से एब्डोमिनल ऑर्गन बन जाता है। सिंपल सा कि बारह वीक के एंड से ही यूट्रस जो है वो पेल्विक से कौन सा ऑर्गन बन जाता है दोस्तों, एब्डोमिनल ऑर्गन बन जाता है। चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट हमारे सामने जो क्वेश्चन है दोस्तों वो क्या है, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन है कि at what time during prenatal development should the nurse expect greatest fetal weight gain, कि भाई कितना ग्रेटेस्ट फीटल वेट गेन होता है, कब होता है। तो दोस्तों ये सिंपल सा है, कंसेप्चुअल क्वेश्चन है। एक्चुअली में दोस्तों थर्ड ट्राइमेस्टर के अंदर, जब थर्ड ट्राइमेस्टर होता है तो उस थर्ड ट्राइमेस्टर के अंदर जो बेबी जो होता है ना दोस्तों, उसके अंदर बॉडी के अंदर फैट क्या होने लग जाती है, डिपॉजिट होने लग जाती है। और इस फैट के डिपॉजिट होने के कारण बेबी जो है उसका जो वेट है ना वो काफी ज्यादा क्या होने लग जाता है दोस्तों, बढ़ने लग जाता है। इसलिए कोई आपसे पूछे कि बेबी का सर्वाधिक जो वेट गेन है वो कौन से ट्राइमेस्टर में होता है, तो इसका आंसर क्या होगा दोस्तों कि बेबी का सर्वाधिक वेट थर्ड ट्राइमेस्टर के अंदर होता है। अब क्वेश्चन तीनों का आ जाए, क्वेश्चन आ जाए कि भाई वेट गेन के लिए, बेबी के फीटल के वेट गेन के लिए कौन सा ऑप्शन सही है। चार ऑप्शन दे दे ए बी सी डी। अब एक तो वो ऐसे दे दे कि फर्स्ट, फिर सेकंड और फिर थर्ड, या फिर वैसे दे दे कि थर्ड, सेकंड और फर्स्ट, या फिर वैसे दे दे सेकंड, फर्स्ट और थर्ड। ठीक है भाई, आपको ट्राइमेस्टर के अकॉर्डिंग बताना है कि पहले से, पहले में सबसे ज्यादा होता है, दूसरे में सबसे ज्यादा होता है, या फिर उसके बाद तीसरे में सबसे ज्यादा होता है। सबसे ज्यादा पहले में होता है, फिर दूसरे में, सबसे ज्यादा तीसरे में होता है, या फिर सब तीसरे में होता है, उससे ज्यादा सेकंड में होता है, उससे ज्यादा पहले में होता है, या सेकंड में होता है, पहले में होता है, या थर्ड में होता है। ठीक है, इसमें लिख लो आप एक ऑप्शन और लिख लो, इसको छोड़ो, इसमें देख लो तो आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, ध्यान रखना सबसे ज्यादा जो होता है वो थर्ड में होता है, फिर उससे कम सेकंड में और सबसे कम फर्स्ट में। सबसे कम वेट गेन फर्स्ट में होता है, फिर सेकंड में होता है, फिर किसमें होता है दोस्तों, थर्ड में होता है। तो ये भी आपको थोड़ा ध्यान रखना है कि फर्स्ट, सेकंड और थर्ड। और डी में लिख लो सेम, सब में क्या रहता है, सेम रहता है, इक्वल प्रोपोर्शन में रहता है, ऐसे डाल लो इक्वल प्रोपोर्शन। तो लेकिन इसका आंसर क्या आएगा दोस्तों, ए आएगा कि थर्ड के अंदर सबसे ज्यादा होता है, थर्ड से कम सेकंड में और सबसे कम फर्स्ट में होता है। तो इसका आंसर हो जाएगा थर्ड ट्राइमेस्टर। तो लिख लो देखो थर्ड ट्राइमेस्टर में, थर्ड ट्राइमेस्टर में फैट डिपोजिशन होने से, फैट डिपोजिशन के होने से, होने से, से बेबी, बेबी या फीटस लिखो, फीटस, फीटस सबसे ज्यादा वेट गेन करता है, सबसे ज्यादा वेट, सबसे ज्यादा वेट गेन करता है। ठीक है, इसके बाद देखते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 68। अब अच्छे क्वेश्चन आने लग गए हैं। अब, अब ये जो क्वेश्चन आ रहे हैं सच में ही एग्जाम में ऐसे कैसे आ जाते हैं। A client tells the nurse that the first day of her LMP was July 22, 2010. What is the estimated date of birth? Estimated date of birth निकालने के लिए हम जिस फॉर्मूले का यूज करते हैं वो फॉर्मूला दिया था नेगलेज में, नेगलेज फॉर्मूला उसे हम बोलते हैं। पहले भी मैंने आपको बताया हुआ है क्या होता है। First day of LMP, first day of LMP में आप 9 मंथ प्लस 7 डेज जोड़ दो तो आपका क्या आ जाएगा दोस्तों, नेगलेज फॉर्मूला आ जाएगा। इसकी कुछ शर्तें भी थी। मेन शर्त इसकी क्या थी दोस्तों कि जो साइकिल जो है ना वो रेगुलर होनी चाहिए, और रेगुलर कितने दिन की होनी चाहिए, 28 डेज की होनी चाहिए और रेगुलर होनी चाहिए। ऐसे नहीं कि 28 की हो गई फिर 32 की हो गई, ऐसे नहीं, रेगुलर साइकिल होनी चाहिए, तभी आप एक अच्छी क्या निकाल सकते हो, ईडीडी निकाल सकते हो, और वो भी कितने दिन की, 28 दिन की। क्यों? क्योंकि अगर ये वेरिएंट हुई 28 से बढ़ी या कम हुई, ठीक है, यहाँ 28 है, यहाँ 21 मान लो और यहाँ 35 मान लो, तो 28 से ये इधर की साइड गई, ज्यादा की साइड गई या कम की साइड हुई, तो ये ईडीडी क्या हो जाएगा दोस्तों, चेंज हो जाएगा। ये ईडीडी क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। एक्सपेक्टेड डेट ऑफ डिलीवरी क्या हो जाएगी दोस्तों, चेंज हो जाएगी। अभी उसके बारे में आपको बताऊंगा, पहले इस क्वेश्चन को समझते हैं फिर मैं आपको समझाऊंगा। इस क्वेश्चन में दे रखा है दोस्तों जुलाई, 22 जुलाई दे रखा है, 22 जुलाई और 2010, ये इसका क्या दे रखा है दोस्तों, हर एलएमपी दे रखा है। सीधा अगर एलएमपी दे रखा है ना, इसका मतलब हम लिख भी रखा है फर्स्ट डे है। अब फर्स्ट डे ऑफ एलएमपी है 22, अब इसमें हम 9 मंथ जोड़ेंगे पहले तो, तो जुलाई कौन सा महीना होता है, सातवां। इसमें अगर आप 9 जोड़ोगे तो कौन सा महीना आ जाएगा, अप्रैल आ जाएगा। ठीक है, अगर आपको सीधा याद नहीं हो ऐसे तो आप जैसे बड़े जो मंथ होते हैं ना, जैसे 3 के बाद जितने भी मंथ आते हैं आप 3 घटा भी सकते हो। जैसे 7 है तो 7 में से 3 घटाओगे तो कितने बचे, 4, तो चौथा महीना आएगा। या आप कहोगे सर मैं फालतू में उलझना नहीं चाहता, मैं तो सीधा 9 जोड़ूंगा, तो 9 जोड़ो आप, वो सबसे बढ़िया है। तो कौन सा महीना आ जाएगा दोस्तों, अप्रैल 2011, सन ये ईयर को मत चेंज वो कर देना गड़बड़, कई बार ऑप्शन में वो ईयर वही की वो रख लेता है और गलती कर देते हैं बच्चे। और अब 22 में आपको 7 जोड़ने हैं तो कितने हो जाएंगे, 22 और 7, क्योंकि 9 मंथ प्लस 7 डेज था। अब 22 में 7 जोड़ोगे कितना हो जाएगा, 29। तो आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों, 29 अप्रैल 2011 आ जाएगा। लेकिन दोस्तों अगर मान लो कि उसमें लिखा हुआ होता कि उसकी रेगुलर साइकिल जो है ना वो 28 दिन की नहीं है, वो कितने भी दिन की मान लो आप, मैं आपको तरीका ही बता देता हूँ। जैसे मान लो कि ज्यादा हो या कम हो, मान लो 32 दिन की हो तो आप क्या करोगे। तो दोस्तों ध्यान रखना, अगर ज्यादा दिन की दे रखी है तो आप उसमें जोड़ोगे, और अगर कम दिन की दे रखी है तो उसमें आप क्या करोगे, घटाओगे। कैसे, जैसे 32 दिन की दे रखी है और जो आपका आंसर जो आया, जो आपका क्या आया दोस्तों, आंसर आया, तो 32 में से क्या कितने गए दोस्तों, 28 गए, तो कितने दिन हो गए, 4 दिन। तो उसमें 4 आप क्या करोगे, जोड़ोगे, 4 का करोगे, जोड़ोगे। और अदर इधर मान लो 26 दिन की दे रखी थी भाई, उसकी 26 दिन की थी, तो क्या हुआ, 2, ठीक है। देखो 28 में से आपने 26 निकाले, कितने बचे, 2 बचे, तो फिर यहां पर आप 2 क्या करोगे दोस्तों, घटाओगे। तो ये थोड़ा ध्यान रख लेना, इधर घटाना होता है और इधर जोड़ना होता है। 28 दिन से अगर ज्यादा है तो जोड़ना है, और अगर 28 दिन से कम की दे रखी है तो क्या करना है दोस्तों, आपको घटाना है। इस प्रकार से आप एलएमपी निकाल सकते हो। इसके अलावा और भी इसके मेथड हो सकते हैं, ठीक है। जैसे आप क्विकनिंग मेथड का यूज भी कर सकते हो। क्विकनिंग, जब मदर पहला फीटल मूवमेंट फील करती है ना, तो उसे हम किस नाम जानते हैं, क्विकनिंग के नाम से जानते हैं। और कहते हैं कि मदर इस मूवमेंट को भूलती नहीं है। तो अगर मान लो उसको हो सकता है उसको याद नहीं हो फर्स्ट डे ऑफ एलएमपी, जरूरी थोड़ी उसको याद हो, तो फिर हम क्या यूज करेंगे दोस्तों, उसके अंदर क्विकनिंग यूज करेंगे। क्या यूज करेंगे, क्विकनिंग यूज करेंगे। लेकिन क्विकनिंग में क्या है, दोनों के लिए अलग अलग होती है। ये प्राइमी ग्रेविडा के लिए अलग होती है और मल्टीपैरा के लिए अलग होती है। मल्टीपैरा के अंदर क्या होता है दोस्तों, लगभग मल्टीपैरा के अंदर क्या होगा, सॉरी इसमें अठारह, सोलह और अठारह, हाँ सोलह वीक मल्टीपैरा के अंदर सोलह वीक में आ जाती है और प्राइमी ग्रेविडा के अंदर कितने वीक में आती है, अठारह वीक, क्योंकि मल्टीपैरा ने पहले से फील किया हुआ है तो उसके अंदर और जल्दी आ जाती है, वो पहले से पहचान जाती है उस मोमेंट को। तो मल्टीपैरा में कितने वीक पे आ जाती है, लगभग सिक्सटीन वीक पे क्विकनिंग आ जाती है। और प्राइमी ग्रेविडा के अंदर क्विकनिंग कब होती है दोस्तों, लगभग अठारह वीक पे होती है। अब हम जानते हैं कि प्रेगनेंसी कितने वीक की है दोस्तों, चालीस वीक की है। दोनों के लिए चालीस वीक मानोगे, ऐसे तो नहीं कहोगे कि भाई इसमें जल्दी होगी, इसमें पहले होगी, इसमें बाद में होगी। तो अब आपको सीधा सा वीक जोड़ने होते हैं। वो कहेगी ना जितनी तारीख वो बताएगी कि भाई इतनी तारीख को है, तो हम उसको कंसीडर करेंगे कि वो अठारह वीक था। वो हम क्या कंसीडर करेंगे दोस्तों, अठारहवां वीक कंसीडर उसको हम करेंगे। तो हम इसमें कितने वीक जोड़ेंगे, बाईस वीक जोड़ देंगे हम यहाँ पे। और यहाँ पर हमें कितने वीक जोड़ने पड़ेंगे दोस्तों, चौबीस वीक। तो वो जो भी डेट बताएगी उसमें बाईस वीक जोड़ेंगे, और यहाँ पर जो भी वो डेट बताएगी उसमें कितने वीक जोड़ देंगे दोस्तों, चौबीस वीक जोड़ देंगे। अगर डेज जोड़ने हैं तो बाईस वीक को सात से गुणा कर देना, इधर चौबीस वीक को सात से गुणा कर देना। आप ऐसे भी क्या निकाल सकते हो दोस्तों, क्विकनिंग के द्वारा भी आप ईडीडी निकाल सकते हो, या फिर आप डे ऑफ कोइटस से भी निकाल सकते हो। उनको अगर याद है ना कि सेक्सुअल इंटरकोर्स का डे कब था, अगर उनको ये दिन याद है, अगर ईडीडी याद नहीं है, सेक्सुअल इंटरकोर्स का डे याद है, तो उस दिन में आप 266 जोड़ दो, 266 डेज क्या कर दो, ऐड कर दो, उससे भी आप क्या निकाल सकते हो, ईडीडी निकाल सकते हो। तो देर आर वेरियस मेथड्स कि भाई उसके वैसे ईडीडी नेगलेज का जो फॉर्मूला है ना वो बिना काम का है, कोई काम का नहीं है, बहुत ही कम केसेस ऐसे होते हैं, 4% केस के अंदर ही ये काम का है, नहीं तो कोई काम का नहीं है। इस क्वेश्चन के अंदर वो लिखवाना थोड़ा सा गलत होगा, तो इस क्वेश्चन में आप क्या लिख लो, कंसेप्ट लिख लो बस, कि ईडीडी निकालने का फॉर्मूला, बस इतना लिख लो। लिखो ईडीडी का फॉर्मूला, ईडीडी का फॉर्मूला नेगलेज ने दिया था, नेगले ने दिया था, N A E G L E, Naegele ने दिया था, जो कि निम्न है, दिया था। आगे लिख लो बस, first day of L M P, first day of L M P plus nine month plus seven days, बस ये लिख लो, क्योंकि अब इसमें एग्जाम्पल लिखने का कोई फायदा होगा नहीं, आप उसको रटोगे थोड़ी, 22 अप्रैल है, 23 अप्रैल है, क्या है। इसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, सेकंड लास्ट क्वेश्चन है, तो घबराने की ज्यादा जरूरत है नहीं आपको। What information concerning the child bearing process should the nurse teach a client during the first trimester of the pregnancy? ठीक है, थोड़ा अजीब सा क्वेश्चन है कि बस ये इसमें ये बताना है कि भाई फर्स्ट ट्राइमेस्टर ऑफ प्रेगनेंसी के दौरान क्या पढ़ाना चाहिए, क्या बताना चाहिए, क्या टीच करना चाहिए। कोई भी मदर आपके पास आई है और वो कौन सी ट्राइमेस्टर में दोस्तों, फर्स्ट ट्राइमेस्टर ऑफ प्रेगनेंसी में है, तो आप उसको क्या पढ़ाओगे, क्या पढ़ाओगे, तो थोड़ा सा ध्यान रखना है। इसमें दे रखा है कि भाई लेबर एंड बर्थ के बारे में पढ़ाओगे, तो दोस्तों इसमें ये दे रखा है कि भाई लेबर और जो बर्थ जो है ना, ये बाद की प्रोसेस है, इसको आप थर्ड ट्राइमेस्टर में पढ़ा दो तो काम चल जाएगा। कब पढ़ाओ, थर्ड ट्राइमेस्टर के अंदर पढ़ाओ। सेकंड दे रखा है दोस्तों sign and symptoms of complications. देखो दोस्तों कॉम्प्लिकेशंस को आदमी जब समझेगा, अब आपके पास दो ऑप्शन है, मैं मानता हूं कि ये ऑप्शन सही है, लेकिन आप एक बात बताओ उसको पहले ये ऑप्शन सही है और एक यहां पर दे रखा है physical and emotional changes resulting from pregnancy, कि प्रेगनेंसी से होने वाले चेंजेज, प्रेगनेंसी से होने वाले चेंजेज। अब दोस्तों मैं आपको है ना प्रेगनेंसी के अंदर जो नॉर्मल जो चेंजेस है वो पहले पढ़ाऊंगा, या उस जो डिजीज जो कंडीशंस हैं प्रेगनेंसी के कारण जो होंगी वो पहले पढ़ाऊंगा। तो आपको सर किसी भी चीज को पढ़ने के लिए पहले नॉर्मल पढ़ना जरूरी है, उसके बाद में उसकी डिजीज कंडीशन पढ़ सकते हैं। ऑप्शन नंबर 4 क्या कह रहा है कि भाई नॉर्मल बताओ पहले, फिजिकल और इमोशनल चेंजेस प्रेगनेंसी के दौरान क्या-क्या होते हैं ये बताओ फर्स्ट ट्राइमेस्टर में। और ऑप्शन नंबर सेकंड कह रहा है कि क्या बताओ, sign and symptoms of complications बताओ। क्या वो फीमेल बिना नॉर्मल फिजिकल चेंजेस के प्रेगनेंसी के जो कॉम्प्लिकेशंस उनको वो समझ पाएगी? उसको नॉर्मल वो बता भाई आपको एमेनोरिया बताना है तो उसको बताना है भाई ऐसे मेंस्ट्रुअल साइकिल आता है, ऐसे होता है, अब आपका नहीं आ रहा, तो आप कॉम्प्लिकेशन पे बाद में जाओगे, कोई भी डिजीज कंडीशन पे फिर आप जाओगे तो उससे और आगे जाओगे। तो दोस्तों पहले नॉर्मल चीज बताना जरूरी होती है, फिर कॉम्प्लिकेशन बताना जरूरी होता है। तो sign and symptoms of complication भी बताए जाते हैं, ये राइट है, गलत नहीं है, लेकिन इसको बताने से पहले आपको क्या बताना होगा दोस्तों, normal physical and emotional changes pregnancy के दौरान क्या होते हैं ये बताना क्या होगा, जरूरी होगा। इसलिए इस क्वेश्चन का जो आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर फोर्थ होगा, नहीं कि ऑप्शन नंबर सेकंड। क्यों? क्योंकि ये बताया जाएगा इसके बाद में, आफ्टर दिस। तो पहले आपने ये बताया फिर ये, इसलिए पहले जो आंसर, जो best suitable answer for this question will be physical and emotional changes. अब एक बच गया, वो कह रहे हैं मुझे भी देख लो, तुम दो चारों कर दिए, मुझे बीच में छोड़ ही दिया यहाँ पे, तो भाई तेरे को भी देख लेते हैं। ये क्या कह रहा है कि role transition from into parenthood and its acceptance. भाई एकदम से मान लो आपके पहला बच्चा है, तो आप एकदम से पहली बार पेरेंट बनोगे ना, तो आपका रोल क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है। रोल ट्रांजिशन मतलब क्या हो रहा है कि आप नॉर्मल से पेरेंट्स बन रहे हो, तो आप उसको एक्सेप्ट कैसे करोगे। तो दोस्तों ये चीजें भी क्या बताई जाएगी, हम लेटर बताएंगे, बाद में बताएंगे हम ये चीजें। अभी तो, अभी तो क्या नहीं हुआ है, कुछ भी नहीं हुआ है, फर्स्ट ट्राइमेस्टर में ही है वो, तो उसको ये आगे हम थर्ड ट्राइमेस्टर तक ये चीजें बताएंगे कि आपके अंदर क्या क्या आप पेरेंट्स बनोगे, क्या क्या चेंजेस आएंगे, क्या क्या एक्सेप्टेबिलिटी है, क्या क्या करना है, क्या नहीं करना है। तो ये सब चीजें कब बताई जाएंगी आपको दोस्तों, थर्ड ट्राइमेस्टर में बताई जाएगी। तो ध्यान रखना, वैसे ये फर्स्ट ट्राइमेस्टर में ही बताया जाएगा, लेकिन आफ्टर दिस, इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा fourth. Fourth will be the answer of this question. कई बार मैं सिर्फ लगा देता हूँ, कई बार आप ये मत सोच लेना उसका आंसर ये है, ठीक है, मैं बोल देता हूँ मैं सही से, कहीं ये सोचोगे थर्ड के क्यों लगा रखा है, ये नहीं है, कहीं स्क्रीनशॉट डाल दोगे ये देखो थर्ड बता रखा है, जबकि वीडियो को अच्छे से देखोगे तो समझ में आ जाएगा। चलो नेक्स्ट देखते हैं, इसमें इसको लिख लेते हैं। लिखो फर्स्ट ट्राइमेस्टर के दौरान, फर्स्ट ट्राइमेस्टर के दौरान, दौरान नर्स को, नर्स को, नर्स को मदर को, नर्स के द्वारा मदर को लिखो, थोड़ा सेंटेंस से बन जाएगा, नर्स के द्वारा मदर को, मदर को प्रेगनेंसी के दौरान, प्रेगनेंसी के कारण, प्रेगनेंसी के कारण, कारण होने वाले, प्रेगनेंसी के कारण होने वाले physical and, physical and, physical and emotional, physical and emotional changes के बारे में, चेंजेस के बारे में बताना चाहिए, बारे में बताना चाहिए।
इमोशनल चेंजेस के बारे में बताना चाहिए। एक मिनट रुकना, मैं पेन वो ही ले लेता हूँ, बोर्ड का पेन देना यार, वो उधर रखा होगा, खत्म हो गया। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? आप अगर एक सेंटेंस और लिखना चाहो तो लिखो कि नॉर्मल चेंजेस के बताने के बाद में, नॉर्मल चेंजेस के बताने के बाद में नर्स को sign and symptoms of complication के बारे में बताना चाहिए। तो ये बाद में आएगा, इसमें आप इस चीज़ से कंफ्यूज मत हो जाना कि भाई ये इसके कहीं आप ये सोचो सर ये भी तो सही है, हाँ ये सही है मैं भी मानता हूँ, लेकिन पहले क्या बताना चाहिए, फिजिकल एंड इमोशनल चेंजेस जो होते हैं प्रेगनेंसी के कारण वो बताने चाहिए। इसके बाद हमारा लास्ट क्वेश्चन बनता है, एक अच्छा क्वेश्चन है ये भी। क्वेश्चन क्या है दोस्तों, a nurse is caring for a client, एक नर्स है एक क्लाइंट की केयर कर रही है ड्यूरिंग एन अल्ट्रासोनोग्राम, अल्ट्रासोनोग्राम के दौरान what parameters does the nurse expect to be used when determining pregnancy date. Ultrasonography से प्रेगनेंसी की क्या निकाली जा रही है दोस्तों, डेट निकाली जा रही है। तो कौन से पैरामीटर का यूज किया जाएगा, कौन से पैरामीटर का क्या किया जाएगा दोस्तों, यूज किया जाएगा। चलो मैं इसको एक बार पढ़ा देता हूं आपको, फिर मैं इस क्वेश्चन पे आऊंगा। यूएसजी से अगर आप प्रेगनेंसी की डेट निकालनी है तो हम तीन चीजें यूज करते हैं, फर्स्ट ट्राइमेस्टर के अंदर, सेकंड ट्राइमेस्टर के अंदर और थर्ड ट्राइमेस्टर के अंदर। फर्स्ट ट्राइमेस्टर के अंदर जो हम यूज करेंगे दोस्तों वो हम क्राउन रम्प लेंथ यूज करेंगे, crown rump length. Second trimester के अंदर जो हम यूज करेंगे वो बाई पैराइटल डायमीटर करेंगे हम यूज, क्या करेंगे, बाई पैराइटल डायमीटर यूज करेंगे। और थर्ड ट्राइमेस्टर के अंदर जो हम यूज करते हैं, अगर ऑप्शन फर्स्ट दे रखा है फीमर लेंथ तो इसको सही करेंगे हम, फीमर लेंथ तो ये सही करेंगे। और अगर ये ऑप्शन में नहीं दे रखा दोस्तों तो फिर एब्डोमिनल सरकमफेरेंस देखेंगे, बच्चे की, मदर की नहीं। इस प्रकार से हम क्या निकाल सकते हैं यूएसजी के द्वारा। अब इनको तो पता लगा, बाईपैराइटल डायमीटर को देख लो थोड़ा सा, डायमीटर चार प्रकार के डायमीटर होते हैं, bimastoid diameter, bitemporal diameter, supra sub supra sub parietal diameter, supra sub parietal diameter और लास्ट आ गया आपका biparietal diameter, biparietal diameter.
बाई मैस्टोइड जो होता है वो 7.5 सेंटीमीटर होता है, ये 8 सेंटीमीटर होता है, ये 8.5 सेंटीमीटर होता है और ये 9.5 सेंटीमीटर होता है। ठीक है, ये ट्रांसवर्स डायमीटर है, एक एंटीरियर पोस्टीरियर डायमीटर और आते हैं, वो बाद में पढ़ेंगे फिर कभी हम, है ना। बाई मैस्टोइड का मतलब हो गया कि जो मैस्टोइड जो प्रोसेस है उससे बाई मैस्टोइड थोड़ा सा आगे जाओगे तो बाई टेम्पोरल, सुप्रा सब पैराइटल का मतलब ये हो गया, देखो यहाँ से शुरू कर दो, बाई मैस्टोइड कर दो, फिर बाई टेम्पोरल कर दो, फिर इसके बाद में यहाँ पे बाई पैराइटल डायमीटर हो गया, और बाई पैराइटल से एक थोड़ा सा ऊपर और एक थोड़ा सा नीचे, तो सुप्रा मतलब ऊपर और सब मतलब नीचे, तो सुप्रा सब, तो ये क्या कहलाएगा दोस्तों, सुप्रा सब पैराइटल डायमीटर कहलाता है। तो ये साढ़े सात, आठ, साढ़े आठ और ये साढ़े नौ सेंटीमीटर होता है। अब क्यों बताया मैंने ये मेजरमेंट वो भी बता दूंगा, और बाकी की चीजें क्यों बताई वो भी हमारे क्वेश्चन से हमें पता लग जाएगी। पहला ऑप्शन दे रखा है कि हम ऑक्सीपिटो फ्रंटल डायमीटर देखेंगे। इनमें से मैंने कहीं भी आपको ऑक्सीपिटो फ्रंटल डायमीटर के बारे में बताया क्या? नहीं। ऑक्सीपिटो फ्रंटल डायमीटर नहीं देखेंगे, हम क्या देखेंगे, टर्म का मतलब वो थर्ड ट्राइमेस्टर के अंदर है तो हम फीमर लेंथ देखेंगे। क्या देखेंगे दोस्तों, फीमर लेंथ देखेंगे। अगर वो ऑप्शन में नहीं आ रहा तो फिर हम क्या देखेंगे, एब्डोमिनल सरकमफेरेंस देखेंगे। क्या देखेंगे, एब्डोमिनल सरकमफेरेंस देखेंगे। इसके बाद दे रखा है इसमें biparietal diameter of 12 centimetre और मोर एट टर्म। चलो मान लिया कि बाई पैराइटल डायमीटर देखेंगे, वैसे सेकंड ट्राइमेस्टर में देख रहे हैं, बताया हुआ है मैंने आपको, लेकिन एक बात एक मिनट के लिए आप मान लो कि हाँ हमने मान लिया ये है, लेकिन दोस्तों कभी भी ऑप्शन को पूरा देखा करो। अगर आपको ये नहीं भी आता ना, अगर इस बारे में आपको एक परसेंट भी नहीं पता ना, तो भी इस ऑप्शन को आप एलिमिनेट कर सकते हो। कैसे, इसमें दे रखा है कि बाईपैराइटल डायमीटर ऑफ 12 सेंटीमीटर और मोर एट टर्म, भाई 12 सेंटीमीटर, और मैंने आपको कितना बता रखा है ये 9.5 सेंटीमीटर, तो दोनों ही गलत हैं। यहाँ पर बाई पैराइटल नहीं देखेंगे और यहाँ पर जो 12 सेंटीमीटर है वो भी क्या दे रखा है दोस्तों, गलत दे रखा है। ये कितना सेंटीमीटर होता है, 9.5 सेंटीमीटर होता है। नेक्स्ट दो रखे दोस्तों डायगोनल कॉन्जुगेट देखेंगे इज बिटवीन 26 टू 37 वीक। ठीक है, अभी पेल्विस की जो डायमीटर वो आपको मैं बताऊंगा तब मैं आपको समझा दूंगा थोड़ा सा। डायगोनल जो कॉन्जुगेट जो डायमीटर है दोस्तों, वो डायमीटर भी हम यहाँ पे छत्तीस, छब्बीस वीक से छत्तीस वीक तक नहीं देखते। तो अब हमारे सामने एक ही है ऑप्शन, आज मैंने आपको ये पढ़ा दिया, कभी इस, इसके बारे में बताऊंगा इनके बारे में। तो नेक्स्ट है इसमें क्राउन टू रंप मेजरमेंट देखेंगे कब तक, 11 वीक तक, crown to rump measurement until 11 week. और मैंने आपको फर्स्ट ट्राइमेस्टर बताया है, फर्स्ट ट्राइमेस्टर में हम क्या देखते हैं दोस्तों, क्राउन टू रंप लेंथ ही देखते हैं। तो 11 वीक है, ठीक है, तब तक देख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर हो जाएगा दोस्तों दैट विल बी सेकंड, कि क्राउन टू रंप जो मेजरमेंट है दोस्तों वो हम देखते हैं। चलो एक बार इसको भी लिख लेते हैं, फिर एक बार इनको जल्दी जल्दी एक मिनट में आपको मैं रिवाइज करवा दूंगा, फिर इस क्लास को हम खत्म करेंगे। इसमें लिखो प्रेगनेंसी डेट को कंफर्म करने के लिए, प्रेगनेंसी डेट को कंफर्म करने के लिए कितनी, कितनी डेट की प्रेगनेंसी हो गई, मतलब कितने टाइम की प्रेगनेंसी हो गई, कंफर्म करने के लिए ये फर्स्ट ट्राइमेस्टर में, फर्स्ट ट्राइमेस्टर ब्रैकेट में लिख लेना, जैसे क्वेश्चन, मतलब क्वेश्चन में 11 वीक दे रखा है ना, क्यों 11 वीक का मतलब क्वेश्चन में 11 वीक दे रखा है। फर्स्ट ट्राइमेस्टर में crown rump, crown to rump measurement करते हैं, मेजरमेंट, मेजरमेंट करते हैं। इसके बाद नेक्स्ट लिखना, ये भी लिख लो, सेकंड और थर्ड में भी लिख लो, यहीं पे लिख लो। सेकंड वीक के अंदर हम क्या करते हैं, बाई पैराइटल डायमीटर, आगे लिख लेना 9.5 सेंटीमीटर होता है। और थर्ड ट्राइमेस्टर के अंदर लिख लेना क्या देखते हैं हम, फीमर लेंथ देखते हैं, फीमर लेंथ। बस हो गया खत्म। अब हम इसके बाद में इन क्वेश्चंस को मैं एक बार देखो, अब 10 क्वेश्चन हो गए, इतनी टफ लैंग्वेज है, लेकिन आप 2 मिनट में इसको क्या कर सकते हो, रिवाइज कर सकते हो अगर आपने इनको सही से पढ़ा है। पहला जो क्वेश्चन था थोड़ा सा अलग था, मैंने आपको ये भी बताया था। तो इसमें ये जानना था कि प्रेगनेंसी के दौरान अगर क्राइसिस हो रहा है तो उसका क्या रीजन था। तो आप ये मानोगे कि प्रेगनेंसी के अंदर चेंज होते हैं और उससे एडजस्टमेंट टू चेंज होता है। अगर ये नहीं हो पाएगा तो जो पेशेंट है वो किसमें जाएगा, क्राइसिस के अंदर जाएगा। ये क्वेश्चन नंबर 61। क्वेश्चन नंबर 62 ये था दोस्तों कि कैसे पता लगेगा कि कोई भी न्यूबॉर्न है उसके अंदर कॉम्प्लिकेशन है, अगर उसकी मदर ने ये हिस्ट्री में अगर हमें इनमें से सब चीजें मिलती हैं तो अगर दोस्तों मदर ने एनएसएआईडीज ली है तो ये कॉन्ट्राइंडिकेटेड होती है, तो बेबी के अंदर भी क्या कोज करता है, कॉम्प्लिकेशन कोज करता है। इसके बाद में नेक्स्ट जो क्वेश्चन था दोस्तों वो ये था कि ज्यूइश पीपल के अंदर कौन सी डिसऑर्डर देखने को मिलता है, तो वो टे सैक डिजीज देखने को मिलता है। रीजन भी मैंने आपको बताया था कि कैसे ये होता है। इसके बाद में नेक्स्ट जो क्वेश्चन था हमारा वो क्या था, वो ये था कि भाई एम्ब्रियो फीटस में कब चेंज हो जाता है, तो मैंने आपको अच्छे से बता रखा है, 0 से 2 वीक, 2 से 8 वीक और इसके बाद में 9 वीक से लेकर। तो इसके बाद नेक्स्ट जो क्वेश्चन है दोस्तों वो क्या है कि जो फंडल मतलब प्रेगनेंसी के दौरान फंडल हाइट बढ़ती है, उसके बढ़ने से रेस्पिरेटरी जो चेंजेज है वो कैसे आते हैं, तो डायफ्राम जो है वो अपवर्ड शिफ्ट होता है, कितना सेंटीमीटर, 4 सेंटीमीटर शिफ्ट होता है, जिसके कारण से, और वो होता क्यों है, क्योंकि भाई फंडल हाइट बढ़ रही है, फंडल हाइट के बढ़ने से होगा। ये ई, ये कौन सा क्वेश्चन था, ईडीडी का नहीं था, ये, ये था कि भाई यूट्रस का पेल्विक ऑर्गन बन जाता है, तो ये भी मैंने आपको बताया हुआ है। इसके बाद में नेक्स्ट जो क्वेश्चन था दोस्तों वो ये क्या था हमारा कि भाई बेबी का सबसे ज्यादा वेट गेन कौन सी ट्राइमेस्टर के अंदर होता है, तो मैंने आपको बताया कि थर्ड ट्राइमेस्टर के अंदर फैट का क्या होता है, डिपोजिशन होता है, जिसके कारण सर्वाधिक वेट गेन होता है। इसके बाद में नेक्स्ट जो क्वेश्चन था हमारा वो ईडीडी का था, तो ईडीडी को निकालने के लिए नेगलेज का फॉर्मूले का यूज करते हैं। इसमें आपको एग्जाम्पल लिखने की जरूरत थी नहीं। फर्स्ट डे ऑफ एलएमपी पे 9 मंथ प्लस 7 डेज आप जोड़ सकते हो। फिर इसके बाद में दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन था कि भाई फर्स्ट ट्राइमेस्टर के अंदर क्या पढ़ाना चाहिए, तो पहले नॉर्मल पढ़ाओ, उसके बाद में तो नॉर्मल में फिजिकल, फिजिकल और जो इमोशनल जो चेंजेस होते हैं वो पढ़ाएँगे और उसके बाद में ये पढ़ाएँगे, ठीक है। तो ये मैंने आपको अच्छे से लिखा रखा है, इनको हाईलाइट भी कर सकते हो। जो आंसर जो होता है ना, एक हाईलाइटर ले आओ, उस पूरे, उस पूरे सेंटेंस के अंदर जो, जो आंसर है ना उसको थोड़ा सा हाईलाइट कर लो, तो कि आपको एकदम अच्छे से वो क्या हो जाए, चीजें याद हो जाए।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन जो है ये दोस्तों ये था कि अल्ट्रासोनोग्राफी के द्वारा आप प्रेगनेंसी को डिटरमाइन कर सकते हो, तो कौन कौन से मेथड यूज किए जा सकते हैं। तीनों मैंने आपको बताए फर्स्ट, सेकंड और थर्ड ट्राइमेस्टर के अंदर। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर हो जाएगा वो क्राउन टू रम्प मेजरमेंट करते हैं हम अनटिल इलेवन वीक। दोस्तों ये हमारे लगभग सत्तर क्वेश्चन हो गए। अब हम तीस क्वेश्चन और करेंगे, तीस क्वेश्चन के बाद सौ क्वेश्चन हो जाएंगे। फिर मैं आपको एक छोटी सी क्लास लूंगा जिसमें मैं सौ के सौ क्वेश्चन आपके लिए लेके आऊंगा। बस आप मेरे साथ बने रहना, क्योंकि सौ क्वेश्चन करवाना एक डिफिकल्ट काम होता है। ऐसे नहीं है कि मोस्टली के सौ क्वेश्चन को पढ़ना और उनके ऑप्शन को पढ़ने में इतना टाइम लग जाता है। और मैं कोशिश करूंगा कि इन क्वेश्चन को मैं जल्दी से जल्दी आपको करवाऊं, मतलब आपको रिवाइज करवाऊं। आपको लगेगा कि हम कर लेंगे तो, लेकिन इतने कम समय में जो आपके दिमाग में वो सब चीज़ें वापस इतनी घुसेंगी उस तरीके से जो मैंने बोला है, वापस से वो जो इंपॉर्टेंट चीज़ें मैं आपको बताऊंगा, तो ये क्वेश्चंस आपके बिल्कुल बिल्कुल दिमाग में बैठ जाएंगे और हर चीज़ आपको याद हो जाएगी। ये मैं आपको प्रॉमिस कर रहा हूँ। बस आप उसमें बने रहना मेरे साथ में, जैसे जैसे हम पढ़ रहे हैं आप उनको रिवाइज करते रहो। फिर मैं बार बार कह रहा हूँ कि जो भी पढ़ते हो रिवाइज करने में सिर्फ आपको पूरी जो क्लास है, ये एक से डेढ़ घंटे की हमारी क्लास होती है, उस, उस पूरी क्लास को रिवाइज करने में आपको पाँच मिनट चाहिए, सिर्फ पाँच मिनट मैक्सिमम टाइम पीरियड है। तो अगर आपने अभी तक हमने सात क्लास भी ली है तो लगभग आपको थर्टी फाइव मिनट्स हो गई। थर्टी फाइव मिनट के अंदर आप इतनी क्वेश्चन रिवाइज कर सकते हो। और अगर आप वैसे पढ़ने बैठोगे, आप अगर एक दो घंटे भी पढ़ोगे ना तो भी आप दस क्वेश्चन नहीं पढ़ पाओगे, सही से पढ़ा भी नहीं जाता है, ठीक है। क्यों? क्योंकि वो लैंग्वेज भी टफ है, फिर उनको समझना, फिर उनके रैशनल को समझना, फिर उसको वापस से याद रखना, तो वो चीज़ें याद नहीं हो पाती हैं। तो आप इस प्रकार से रिवाइज करते रहो और आगे बढ़ते रहो। एक दिन ऐसा आएगा कि हम इस पूरी बुक को भी खत्म करेंगे। सभी अपना ध्यान रखो, स्वस्थ रहो, खुश रहो। Thank you so much.